Hello all of you, आज हम चैप्टर रिवाइज करने वाले that is dissolution of partnership firm, और जो कि ग्रुप टू के एडवांस अकाउंटिंग का आपका चैप्टर है। तो ये चैप्टर थोड़ा सा लेंदी है, तो मैं आपको पहले ओवर व्यू दे दूं कि क्या क्या हम लोग यहाँ पे अभी सारी चीजें हम लोग रिवाइज करेंगे, लेकिन अप्रोच कैसे रहेगी। तो सबसे पहले इस चैप्टर में कुछ हम लोगों का यहाँ पे डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म से जनरल डिस्कशन के जनरल क्वेश्चंस, कुछ उसके कुछ रूल्स है, अपन बात करेंगे। उसके accounting entry, Garner versus Murray rule एक आता है, उसके बारे में बात करी जाएगी, और किस तरीके से डिसोल्यूशन जब पार्टनरशिप फर्म का होता है तो कैसे अकाउंटिंग करना है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। फिर उसका इंसॉल्वेंसी ऑफ पार्टनर, कोई पार्टनर इंसॉल्वेंट होता है तो फिर किस तरीके का ट्रीटमेंट दिया जाता है वो भी हम बात करेंगे, उसमें गार्नर वर्सेस मुरे रूल भी आएगा। और piece meal distribution is very important, examination में अगर आ जाए तो ट्वेंटी मार्क्स का आता है। और मुझे लगता है कि ग्रुप टू में जो आप लोगों के जो तीन दिग्गज चैप्टर है that is amalgamation, partnership and consolidation. Consolidation already institute ने प्रीवियस अटेम्प्ट में थर्टी मार्क्स का पूछी है आपको, ओके, थर्टी मार्क्स के क्वेश्चन ऑलरेडी आ चुके। तो मुझे लगता है कि बहुत चांसेस है कि पार्टनरशिप फर्म से वो लोग एक हाथ ट्वेंटी मार्क्स का क्वेश्चन इस अटेम्प्ट में पूछे, और वैसे पूछ तो कोई भी चैप्टर से सकती, लेकिन पीस मिल डिस्ट्रीब्यूशन एक ऐसी जगह है जिसमें ट्वेंटी मार्क्स का क्वेश्चन आसानी से बनता है। और उसके बाद फिर हम लोग डिस्कस करेंगे कोई पार्टनरशिप फर्म अगर कन्वर्ट होती है प्राइवेट लिमिटेड में या आ, सेल कर देते हैं आपको प्राइवेट लिमिटेड को, तो क्या अकाउंटिंग होगी। और फिर अमलगमेशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म, दो पार्टनरशिप फर्म मिलके जब कोई पार्टनरशिप फर्म बनाते हैं तो किस तरीके की अकाउंटिंग होती है वो भी हम लोग डिस्कस करेंगे। अब यहाँ पे समझिए कि जब मैंने आरटीपी आप लोगों की नवंबर तेईस एग्जामिनेशन की आरटीपी देखा तो उसमें उन लोगों ने क्वेश्चन इस पर दिए हैं, आपको कन्वर्जन इनटू कंपनी के ऊपर एक क्वेश्चन दिए, और एक आप लोगों का नॉर्मल यहाँ पे क्वेश्चन उन लोगों ने दिया है, उसमें कोई पार्टनर आई थिंक इंसॉल्वेंट हो रहा है, अब तो वो ये क्वेश्चन यहाँ पे हो या कोई इसमें से कोई, आई एम नॉट श्योर कि इंसॉल्वेंसी वाला है ये कोई जनरल क्वेश्चन है, एनीवेज तो वो क्वेश्चन जो चीज उन्होंने नहीं कवर करे तो आरटीपी तो मैं कवर कर ही लूंगा, लेकिन साथ ही साथ में जैसे piece meal distribution, piece meal distribution में दो मेथड होती है, दोनों मेथड में डिस्कस करूंगा आपसे। और उसके बाद यहाँ पे अमलगमेशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म, मतलब दो पार्टनरशिप फर्म मिलके एक न्यू पार्टनरशिप फर्म ही बना रहे हो, ठीक है। यहाँ पे कंपनी में कन्वर्ट हो रही है, फर्क समझना, यहाँ पे कंपनी में कन्वर्ट हो रही है और यहाँ पे दो पार्टनरशिप फर्म मिलके पार्टनरशिप फर्म ही बना रहे हैं, ओके। तो इस पे अपन क्वेश्चंस अलग से भी देख लेंगे, आरटीपी में क्योंकि दिए हुए नहीं है, पीस मिल डिस्ट्रीब्यूशन पे भी नहीं दिया आपको आरटीपी पे, और अमलगमेशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म पे भी नहीं दिया, सो मैं वो सेपरेटली आपसे डिस्कस कर लूंगा, ओके। सो अब अपन वन बाय वन शुरू करते हैं। सबसे पहले आप लोग की जब डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म होती है तो अकाउंटिंग एंट्रीज क्या पास करता है, तो वो अकाउंटिंग एंट्रीज पे मैं आता हूं, एक एक करके हम लोग अकाउंटिंग एंट्रीज डिस्कस करेंगे, लेकिन, लेकिन कुछ बेसिक चीजें आपने इस चीज को समझना कि जब भी कोई फर्म डिसॉल्व होती है, आपने अमलगमेशन चैप्टर अपने रिवाइज कर चुके, you know that कि जैसे वहां पे वेंडर कंपनी की बुक्स ऑफ अकाउंट क्लोज करते थे, बस यहाँ पे वैसे ही हम लोग को पार्टनरशिप फर्म की बुक्स ऑफ अकाउंट क्लोज करना है। लेकिन कुछ डिफरेंस रहेंगे यहाँ पे, कुछ डिफरेंस रहेंगे। जब आप पार्टनरशिप फर्म की यहाँ पे बुक्स ऑफ अकाउंट क्लोज करोगे तो वो अमलगमेशन के केस में परचेजिंग कंपनी एसेट और लायबिलिटी वेंडर कंपनी के ले लेते थे, यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं हो रहा है, जनरल मतलब सिचुएशन में नहीं हो रहा। फिर कन्वर्जन इनटू कंपनी वाले केस में भला ही होगा, लेकिन नॉर्मली जब फर्म को डिसॉल्व होती है तो यहाँ पे क्या होगा कि यहाँ पे उन लोगों की एसेट और लायबिलिटी कोई ऐसे कोई परचेजिंग कंपनी नहीं है यहाँ पे। सो यहाँ पे उनका ये एसेट्स सेल ऑफ करना पड़ेगा, लायबिलिटीज पे ऑफ करेंगे। और ऐसा भी हो सकता है कि कोई लायबिलिटी को रिस्पॉन्सिबिलिटी कोई पार्टनर ले ले या कोई एसेट कोई पार्टनर लेके चले तो उसकी अकाउंटिंग एंट्री पास कर रहेगा। लेकिन ये चीज क्या रखना है, जब पार्टनरशिप फर्म डिसॉल्व होती है और तो एक ऑर्डर ऑफ पेमेंट होता है सबसे पहले, क्योंकि पार्टनरशिप फर्म डिसॉल्व हो रही है तो आपको पेमेंट करना पड़ेगा आपकी लायबिलिटी की। तो सबसे पहले आप थर्ड पार्टी लायबिलिटीज पे करते हो बाहर वालों की, उसके बाद कोई पार्टनर ने एडवांस या लोन दे रखा है पार्टनरशिप फर्म को तो वो आप पे करते हैं, उसके बाद कैपिटल पार्टनर का पे करते हैं और जो भी सरप्लस बचा आखिरी में उनके प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में पार्टनर को दे देते। अब कभी-कभी क्वेश्चन में आप ऑब्जर्व करोगे कि आपको ये इंफॉर्मेशन नहीं दिया है कि ये इंफॉर्मेशन नहीं दी कि भाई कोई पर्टिकुलर एसेट थी वो कितने में बेचे, क्योंकि यहाँ पे वो वाला केस अलग होंगे, कोई कंपनी पार्टनरशिप हमको टेक ओवर करेंगे वहां पे एक अलग सिचुएशन, लेकिन अभी नॉर्मली मैं कहूँ सो यहाँ पे तो आपको एक एक एसेट्स को सेल ऑफ करना, लायबिलिटीज पे ऑफ करना, लेकिन अगर आपको क्वेश्चन में नहीं दिया कि कितने में बेचे तो हमको कुछ अजम्पशन लेना पड़ेगा और हम ये अज्यूम करेंगे कि कोई भी फिक्स्ड एसेट है, टेंजिबल आइटम है, तो हम लोग ये मानेंगे टेंजिबल आइटम को कि वो बुक वैल्यू पे उसका सेल हुआ है, और इंटेंजिबल रहा तो उसको नील वैल्यू पे उसका सेल हुआ और लायबिलिटी को बुक वैल्यू पे पे करा है। मतलब यही मानना है कि एसेट बुक वैल्यू पे गई, लायबिलिटी बुक वैल्यू पे पे करे, एक्सेप्शन है इंटेंजिबल एसेट, अगर इंटेंजिबल एसेट है तो उसकी कोई वैल्यू रियलाइज नहीं है, हमको ये अजम्पशन लेना रहेगा, but in the obviously in the absence of information. अब अपन एक एक करके एंट्री जल्दी से रिवाइज करेंगे। अब आपको you know that, अब रिवीजन करें, you know that कि हम सारी की सारी एसेट्स एंड लायबिलिटी को एक अकाउंट में ट्रांसफर करते हैं, उस अकाउंट का नाम होता है रियलाइजेशन अकाउंट। अब एसेट्स के डेबिट बैलेंस होता है, आप ट्रांसफर करें तो you will pass entry realisation account, realisation account debit to asset account, आप इसके realisation account debit to asset, ये उसकी आप एंट्री पास करोगे। अब उसके बाद कुछ अगर ऐसे फिक्टिशियस एसेट या ऐसे कोई लॉसेस है या कोई ऐसे मिसलेनियस एक्सपेंस है जिसको आपने राइट ऑफ नहीं करे, that will transfer to partners capital account. अभी अब देखो अमलगमेशन के केस में जो वेंडर कंपनी की इसमें बुक्स ऑफ अकाउंट में अपन एंट्री करते थे तो वहां पे शेयर होल्डर्स के अकाउंट में ट्रांसफर करते थे, वो मालिक थे। यहाँ पे ओनर कौन है? Partners, obviously we transfer to partners capital account in their profit sharing ratio. Now we know that these losses, these miscellaneous expenses that जो हमने रिटर्न ऑफ राइट ऑफ नहीं करे, the when we इनके डेबिट बैलेंस होते हैं and when we cancel it we have to credit. So entry will be partners capital account debit to losses account and those fictitious asset account. तो उनको क्रेडिट करना है जिनके डेबिट बैलेंस आपके रिफ्लेक्ट हो रहे और आपको partners capital account profit sharing से डेबिट कर देना रहेगा। उसके बाद लायबिलिटीज आप ट्रांसफर करेंगे रियलाइजेशन अकाउंट में और ये सारी चीज बुक वैल्यू पे हो रही है, बुक्स ऑफ अकाउंट क्लोज करना है। तो जब आप लायबिलिटी को रियलाइजेशन अकाउंट में ट्रांसफर करेंगे, लायबिलिटी के क्रेडिट बैलेंस होते हैं, you will pass entry liability account debit to realisation account. अब उसके बाद याद रखना, लेकिन आपको बैलेंस शीट में लायबिलिटी साइड में कुछ रिजर्व दिखेंगे, प्रॉफिट के कुछ बैलेंस देंगे, ऑब्वियसली उस पर ओनर का हक होता है और ओनर का अकाउंट होता है पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। तो ये रिजर्व्स को, ये प्रॉफिट एंड प्रॉफिट्स से पीएनएल अकाउंट का जो प्रॉफिट का balance that will transfer to partners capital account in their profit sharing ratio.
अब आपने क्या करे बच्चों, आपने एसेट को सेल करे और रियलाइज करे, पैसा आया तो आप entry, now you will not pass entry cash account debit to asset account, क्योंकि एसेट अकाउंट तो ऑलरेडी क्लोज हो गया, आपने उसको रियलाइज, आपने उसको रियलाइजेशन अकाउंट में ट्रांसफर कर दी। तो what entry will pass है, will pass here cash और bank account debit to realisation account. अब अगर कोई पार्टनर ने एसेट लेकर गया, पार्टनर ने एसेट किया, अगर मैं बाहर एसेट बेचता तो मैं एंट्री पास करता cash account debit to realisation account, लेकिन कोई पार्टनर ने एसेट लेके तो partner is person, person deal by personal account, personal account debit receiver, तो पार्टनर इज रिसीवर here, so entry will be partners capital account debit to realisation account. कोई लायबिलिटी जब आपने पे करे तो don't, don't say that liability account debit to cash account, नहीं, लायबिलिटी अकाउंट ऑलरेडी क्लोज हो चुका है क्योंकि आपने उसको रियलाइजेशन अकाउंट में ट्रांसफर कर दी। So entry will be realisation account debit to what entry will pass, realisation account debit to cash account. Now here if if some if some of the liabilities taken over by partner, कभी कभी कोई पार्टनर लायबिलिटी बोलते चलो मैं इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ले मैं पे कर दूंगा, तो हम तो पार्टनरशिप फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से हमको सोचना है, तो क्या अकाउंटिंग एंट्रीज की यहाँ पे पास होगी, रियलाइजेशन। अगर आप लायबिलिटी पे करते हो तो you pass entry realisation account debit to cash account, लेकिन पार्टनर आप मतलब आई मीन पार्टनरशिप फर्म, पार्टनरशिप फर्म लेकिन क्या यहाँ पे पे करी कि नहीं, यहाँ पे पे करे पार्टनर, सो पार्टनर पे कर तो उसकी उसके हम कैपिटल अकाउंट को क्या करेंगे, credit to realisation account debit to partners capital account. Now realisation expenses कोई है आपके, लिक्विडेट हो रही कंपनी को पैसे है तो we will will pass entry realisation account debit to cash account, और जो भी प्रॉफिट और लॉस रियलाइजेशन अकाउंट में आया that will transfer to partners capital account, that will transfer to partners capital account. So what entry will pass for it, अगर क्रेडिट प्रॉफिट है तो क्रेडिट बैलेंस आएगा, तो will debit to realisation to transfer to partners capital account. So entry will be realisation account debit to partners capital account, और अगर लॉस है तो डेबिट बैलेंस आएगा। सो अगर आपको ट्रांसफर डेबिट बैलेंस आएगा तो आप लोगों को रियलाइजेशन अकाउंट को आपका लॉस है तो आपका यहाँ पे एंट्री पर यस लॉस है तो आप लोग का यस डेबिट बैलेंस आएगा, तो entry will partners capital account debit to realisation, realisation credit इसलिए करें क्योंकि आप वो डेबिट बैलेंस जो आया उसका ट्रांसफर कर रहे हो पार्टनर्स कैपिटल में, so partners capital account debit to realisation account. और जो भी बैलेंस पार्टनर्स के कैपिटल का आता है, किसी का डेबिट बैलेंस है तो उससे पैसा लेना है तो cash account debit to partners capital account, किसी का क्रेडिट बैलेंस है तो हमें उस पार्टनर को देना है, फर्म लिक्विडेट होता है, entry will be partners capital account debit to cash account. ये इन जनरल इस तरीके से अकाउंटिंग हो तो इस तरीके से जब आप अकाउंटिंग करोगे तो पार्टनरशिप फर्म की बुक्स ऑफ अकाउंट क्या हो जाएंगी बच्चों, क्लोज हो जाएगी। अब आपको यहाँ पे आरटीपी में इसके ऊपर एक आई थिंक ये तो क्वेश्चन उन्होंने डिसॉल्व किया, कोई पार्टनर इंसॉल्वेंसी के ऊपर नहीं दिया उसने, ठीक है। मैं पहले इंसॉल्वेंसी के पॉइंट्स डिस्कस कर लेता हूँ फिर आरटीपी के क्वेश्चन पे आपके आता हूँ। अब यहाँ पे तो दूसरी चीज हमको देखना है, मैंने ओके दूसरी चीज जो हम लोग को देखना है, okay just one okay, तो यहाँ पे मैंने लिख रखा हूँ कौन कौन से पेज में आप लोगों की कंसेप्ट लिखे हुए, okay so just give me one minute, okay. अब ध्यान से अब आप मेरी बात समझना बेटा, अगर कोई पार्टनरशिप फर्म में, पार्टनरशिप फर्म तो यहाँ पे डिसॉल्व हो रही है, पार्टनरशिप फर्म तो यहाँ पे डिसॉल्व हो रही है, लेकिन कोई पार्टनर यहाँ पे इंसॉल्वेंट हो जाता है, इंसॉल्वेंट हो गया मतलब दिवालिया घोषित हो गया, पैसे नहीं दे पा रहा, तो भाई वो पैसे क्योंकि कोई पार्टनर का डेबिट बैलेंस आ गया, मतलब हमको उससे पैसे लेना है, हमको उससे पैसे लेना है, तो कोई पार्टनरशिप फर्म जब यहाँ पे डिसॉल्व हो रही है तो भाई अगर और कोई पार्टनर का क्रेडिट बैलेंस है, इसका मतलब हमको, मतलब जब भी बोलो हमको लेना देना दैट इज पार्टनरशिप फर्म, तो क्रेडिट बैलेंस आया तो हमको पैसा देना रहेगा, हमको पैसा देना रहेगा, लेकिन डेबिट बैलेंस आया तो हमको पैसा लेना है पार्टनर से। लेकिन कोई पार्टनर बोला कि मैं इंसॉल्वेंट हूं, तो इंसॉल्वेंट के केस में क्या करें? अब नॉर्मल इस केस को समझना, आप एंट्री क्या पास करते हैं? नॉर्मली अगर कोई पार्टनर से पैसा आता है तो आप एंट्री पास करते हैं bank account debit to partners account. Obviously partner से पैसा आया, कैश और bank account debit to partners capital account, लेकिन वो पार्टनर हमको पैसा देने वाला नहीं है क्योंकि पार्टनर क्या हो गया, इंसॉल्वेंट। तो मैं कैश और बैंक अकाउंट यहाँ पे डेबिट नहीं कर सकता, कैश और बैंक अकाउंट में यहाँ पे डेबिट नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकता कैश और बैंक अकाउंट में? कैश और बैंक अकाउंट इसीलिए यहाँ पे डेबिट नहीं कर सकता क्योंकि कैश और बैंक अकाउंट इसीलिए मैं यहाँ पे डेबिट नहीं कर सकता बेटा, क्योंकि उससे मेरे को कोई भी पैसा, मुझे उससे कोई भी पैसा आने वाला नहीं है। तो कोई भी पैसा जब उससे आने वाला है तो क्या एंट्री यहां पर हम लोग पास करेंगे? एंट्री हम लोग यहां पे पास करेंगे, ये कौन बेयर करेगा, वो कौन इसको बेयर करेगा? बेयर जो करेगा उसको बेयर करेंगे सॉल्वेंट पार्टनर। तो entry will be solvent partners capital account debit to insolvent. Insolvent partner को क्रेडिट करना है, अगर पैसा दे रहा तो cash account debit to insolvent partners capital account, लेकिन पैसा नहीं दे रहा तो उसको कोई ना कोई तो बेयर करेगा, तो वो करेंगे solvent partner. Entry will be solvent partners capital account debit insolvent partner. अब सॉल्वेंट पार्टनर किस रेशियो में बेयर करेंगे ये भी इंटरेस्टिंग है। क्वेश्चन में कुछ बताया, कोई तरीका ऐसे बेयर करेंगे सॉल्वेंट पार्टनर तो वो तरीका फॉलो कर लो। प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो बोला तो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में हम लोग को बेयर करेंगे, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में बेयर करेंगे। लेकिन कभी अगर क्वेश्चन में आपको उसने कहा कि नो, वो जो सॉल्वेंट पार्टनर है they will bear but in which as per Garner versus Murray rule. अब ये बड़ा इंटरेस्टिंग हो जाता है इसको समझना कि क्या डिफरेंस हो जाता है कि प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में बेयर करेंगे और गार्नर वर्सेस मुरे रूल के हिसाब से बेयर करेंगे। देखो क्या होता है, कोई अगर पार्टनर का डेबिट बैलेंस आ गया, चलो मैं यहां पे आपको समझाता हूं। यहां पे चार पार्टनर है, partner A B C D, how many partners? Four partners. Partner A B C D, A का डेबिट बैलेंस है, बी का डेबिट बैलेंस है, सी का क्रेडिट बैलेंस है और डी का भी क्रेडिट बैलेंस है। सो ए और बी का कौन सा डेबिट डेबिट बैलेंस है और सी और डी का क्रेडिट बैलेंस है। अब ए और बी का डेबिट बैलेंस मतलब इनसे हमसे पैसा लेना है और यहाँ पे पार्टनर ए इंसॉल्वेंट हो गया, पार्टनर ए इंसॉल्वेंट हो गया। लेकिन आप बोलेंगे सर पार्टनर बी भी इंसॉल्वेंट है क्योंकि उसका डेबिट बैलेंस है। नहीं, इसका ये मतलब नहीं होता कोई पार्टनर्स का पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट का डेबिट बैलेंस आ गए पार्टनरशिप फर्म की बुक्स में, that doesn't mean that doesn't mean कि पार्टनर इंसॉल्वेंट है। डेबिट बैलेंस आ गया, हमको उससे पैसा लेना है तो उसको हम डेबिट बैलेंस बोलते हैं, उससे पैसा लेना है debit balance, but that doesn't mean कि वो पार्टनर इंसॉल्वेंट हो गया। तो यहाँ पे ए और बी दोनों का डेबिट बैलेंस आ रहा है, दोनों का यहाँ पे डेबिट बैलेंस आ रहा है। अब दोनों का जब यहाँ पे डेबिट बैलेंस आ रहा है बेटा आपको, तो पार्टनर ए आपका इंसॉल्वेंट है, क्वेश्चन में सपोज ऐसा दिया, तो ये इंसॉल्वेंट है, तो पैसा तो इससे आ नहीं रहा, इसको कौन बेयर करेंगे? Remaining partner B C and D. तो इवन दो ए का यहाँ पे बी का यहाँ पे डेबिट बैलेंस है मगर इंसॉल्वेंट नहीं हुआ, तो यहाँ पे ये जो ये इंसॉल्वेंट है, ये सॉल्वेंट पार्टनर है यहाँ पे, ठीक है, सॉल्वेंट है, तो ये कौन बेयर करेगा? पार्टनर बी, पार्टनर सी और पार्टनर डी। ये तीनों पार्टनर इसको क्या करेंगे बेटा, यहाँ पे तीनों पार्टनर इसको बेयर करने वाले हैं। ओके, अब ध्यान से चीज समझ, तीनों partners B C and D इसको बेयर करेंगे। अब ध्यान से आप मेरी बात समझिएगा। अब क्या हो रहा है यहाँ पे, अब क्या हो रहा है यहाँ पे, गार्नर वर्सेस मुरे रूल में लेकिन थोड़ा सा रूल अलग है। ये आपको कहते हैं कि वही पार्टनर बेयर करेंगे, इवन तो सॉल्वेंट है बचे हुए पार्टनर पूरे, लेकिन वही पार्टनर बेयर करेंगे जिनका कैपिटल का क्रेडिट बैलेंस है, जिनका कैपिटल का क्रेडिट बैलेंस है जस्ट बिफोर द डिसोल्यूशन। अब देखो यहाँ पे पार्टनर ए इंसॉल्वेंट हो रहा है, लेकिन पार्टनर बी का भी यहाँ पे डेबिट बैलेंस है ना, तो इवन दो सॉल्वेंट है तो गार्नर वर्सेस मुरे रूल कहता है कि वो उसको बेयर नहीं करेंगे, तो जिसका क्रेडिट बैलेंस है जस्ट बिफोर द डिसोल्यूशन वो उसको बेयर करेंगे। तो पार्टनर ए जो इंसॉल्वेंट है, जो पैसा नहीं दे पा रहा है, उसको बेयर करेंगे पार्टनर सी और पार्टनर डी उसको बेयर करेंगे। ओके, तो गार्नर वर्सेस मुरे रूल में हमने क्या सीखी, जो इंसॉल्वेंट होती है फर्म, तो जो जिसके क्रेडिट बैलेंस होते हैं कैपिटल के जस्ट बिफोर द डिसोल्यूशन वो ही इसको बेयर करेंगे सॉल्वेंट पार्टनर के जो पैसा नहीं रिकवर हो पा रहा। तो यहाँ पे बी वन तो इंसॉल्वेंट पार्टनर है, लेकिन तो भी वो बेयर नहीं करेगा क्योंकि उसका डेबिट बैलेंस है, क्रेडिट बैलेंस होना जरूरी इस रूल के हिसाब से। अब थोड़ा समझ लेना, what do mean by solvent partner must have credit balance of capital that should be just before the dissolution, just before the dissolution. What does it mean just before the dissolution? अब इसको समझना, अब यू नो दैट के कैपिटल अकाउंट दो तरह की अकाउंटिंग होती है in case of fix capital account. Fix capital account मतलब आपने दो अकाउंट मेंटेन करो, कैपिटल अकाउंट और करंट अकाउंट। कैपिटल अकाउंट आपका फिक्स्ड है, जो भी आइटम पार्टनर से रिलेटेड होता है करंट अकाउंट में एडजस्ट करो। और दूसरा तरीका होता है आप लोगों को जब आप फ्लक्चुएटिंग मेथड, मतलब उसमें आप एक ही अकाउंट मेंटेन करते हो, कैपिटल अकाउंट फ्लक्चुएटिंग मेथड कहते हैं, और एक ही अकाउंट आप मेंटेन करते हो उसको बोलते हैं कैपिटल, एक कैपिटल अकाउंट मेंटेन करते हो उसको कहते हैं फ्लक्चुएट, और सारे आइटम वो कैपिटल अकाउंट में ही जाते हैं। तो अगर आपने यहाँ पे फिक्स सिस्टम कैपिटल सिस्टम है तो जो आपका कैपिटल अकाउंट है सीधा उसके रेशियो में, वो कैपिटल के रेशियो, अच्छा किस रेशियो में बेयर करेंगे ये भी इंपॉर्टेंट है। तो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में नहीं करते, यहाँ पे उनके कैपिटल रेशियो में वो बेयर करेंगे। अब कैपिटल रेशियो में बेयर करेंगे तो in the ratio of fix capital, हाँ, तो करंट अकाउंट को इग्नोर कर देंगे, जो भी उनका कैपिटल अकाउंट है उस रेशियो में उसको बांट देंगे, वो इंसॉल्वेंट पार्टनर का जो भी अमाउंट आ रहा है डेबिट बैलेंस सॉल्वेंट पार्टनर्स को बेयर करेंगे जिनके क्रेडिट बैलेंस है। ओके, अगर वो सिर्फ कैपिटल अकाउंट मेंटेन करे तो जस्ट बिफोर द डिसोल्यूशन के पहले का कौन सा प्रॉफिट है बेटा उनका कैपिटल अकाउंट कैपिटल बैलेंस होगा, और ऐसे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट और रिजर्व एंड सरप्लस के बैलेंस अगर जो अनडिस्ट्रीब्यूटेड है that we also distribute to partner, वो भी हम पार्टनर्स को देते हैं। तो जब वो आप पार्टनर्स को देते हो, हमने डिस्कस भी की जब एंट्री वो पार्टनर्स को देते हो तो उसको भी कंसिडर करेंगे क्योंकि ये बैलेंस भी आपका जस्ट बिफोर डिसोल्यूशन का है, तो वो आप बैलेंस दी को एडजस्ट करे बाद जो अमाउंट आता है उस प्रॉफिट शेयर उस कैपिटल रेशियो में आप पार्टनर्स बेयर करेंगे, वो पार्टनर जिनके क्रेडिट बैलेंस। ऑब्वियसली कोई पार्टनर्स का डेबिट बैलेंस है गार्नर वर्सेस मुरे रूल में बेयर नहीं करता, तो नॉर्मली प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में बाकी सारे सॉल्वेंट पार्टनर बेयर करेंगे, लेकिन गार्नर वर्सेस मुरे रूल में कैपिटल रेशियो में बेयर करेंगे वही पार्टनर जिनका क्रेडिट बैलेंस है just before the dissolution capital account में। ओके, सो ये हम लोग ने डिस्कस करे यहाँ पे किस चीज के बारे में, अगर इंसॉल्वेंसी होती है तो किस तरीके से हमको करना रहेगा। Just give me one minute. So यहाँ पे पेज नंबर, ओके, अब इसके बाद एक पीस मिल डिस्ट्रीब्यूशन आता है। मैं पीस मिल डिस्ट्रीब्यूशन पे दो मिनट बाद डिस्कशन करता हूँ। पहले एक आरटीपी पे आपका जो क्वेश्चन है उस पर हम लोग डिस्कस कर रहे थे। क्वेश्चन नंबर वन आरटीपी नवंबर ट्वेंटी का सेम सेम क्वेश्चन क्लास में हम लोगों ने सॉल्व करा, रेगुलर बैच के क्वेश्चन है। आरटीपी में कुछ भी नया नहीं है, मतलब सच में तो कुछ भी नया नहीं है। जो रेगुलर बैच के स्टूडेंट है, मतलब आपने इतना ज्यादा पढ़ रेगुलर बैच में करा चुका है सारी चीजें, कुछ भी नहीं आरटीपी, ठीक है। लेकिन चलो डिस्कस हम लोग कर लेते हैं उसके क्वेश्चन को।
अब आपसे क्या कह रहा है, P, Q, R and S are sharing profit and losses in the ratio of three is to three is to three is to two is to one. Now frauds committed by R during the year were found out and it was decided to dissolve the partnership on 31st March 23 when their balance sheet was entered. अब क्या हो, चार पार्टनर थे P, Q, R and S, उसमें से पार्टनरशिप फर्म डिसॉल्व हो गई, पार्टनरशिप फर्म डिसॉल्व हो गई। ओके, पार्टनरशिप फर्म आपके यहाँ पे डिसॉल्व हो गई। डिसॉल्व होने के पहले उसकी रीजन ये बताएं, जो आर था उसने बहुत से फ्रॉड किया है, तो थोड़ा सा ध्यान रखेंगे जब अपन अकाउंटिंग एंट्रीज यहाँ पे देखेंगे तो अपने को देखना पड़ेगा कि आर ने आर की इफेक्ट प्रॉपर देना पड़ेगा, उसने फ्रॉड किया है, तो आपने को क्वेश्चन रीड करना पड़ेगा, पॉइंट्स रीड करना, बराबर इंटरप्रेट करके उसके इफेक्ट देना पड़ेगा। अब उनकी यहाँ पे उन्होंने बैलेंस शीट दे रखी पार्टनरशिप फर्म की, partner P Q R S, general reserve, trade pay, trade credit, bills payable, then here building stock, investment, debtors, cash और आर्स करंट अकाउंट, इसका डेबिट बैलेंस करंट अकाउंट, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पे the following, following information is given to you, यहाँ पे उसने इंफॉर्मेशन अपने को एक से लेके सात तक दी है और मैं पढ़ता हूँ एक एक पॉइंट। उसने कहा अपने को रियलाइजेशन अकाउंट बनाओ, कैश अकाउंट बनाओ, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाओ, and all working form part of your answer. तो मैं एक से लेके सात तक पॉइंट पढ़ता हूँ एक एक करके, लेकिन यहाँ पर आप पहले इस जो पार्टनर्स की जो बैलेंस शीट, जो पार्टनरशिप फर्म की जो बैलेंस शीट है, इसको जो रेलेवेंट जगह हमको ट्रांसफर करना होता है उसको अपन वहां पे ट्रांसफर कर देते, उसको वहां पे अपन ट्रांसफर कर देते वन बाय वन। तो पी को अपन कहाँ ट्रांसफर करेंगे, पी कैपिटल अकाउंट। तो आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे ठीक है, यहाँ पे कैपिटल अकाउंट में देखो, यहाँ पे अमाउंट आपका थ्री लैक्स, तो यहाँ कैपिटल अकाउंट में थ्री लाख ट्रांसफर करा। यहाँ पर फिर क्यू थ्री लैक्स, तो क्यू में ये थ्री लैक्स ट्रांसफर किया। उसके बाद आर का यहाँ पे क्रेडिट बैलेंस कुछ भी नहीं तो नील। उसके बाद यहाँ पे एस का वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, तो एस को ट्रांसफर किया उसने वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। अब उसके बाद यहाँ पे कहते हैं कि general reserve, general reserve partners को देते हैं उनके प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में, तो ये अस्सी हजार को उनके प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में उन लोगों ने बांट दिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ट्रेड क्रेडिटर और bills payable we transfer to realisation, liability account debit to realisation. तो रियलाइजेशन अकाउंट के क्रेडिट साइड में लिखा हुआ होगा, ये लिखा हुआ, ठीक है, trade creditor and bills payable, इसको आपने ट्रांसफर करे। अब एसेट साइड, बिल्डिंग को आपने रियलाइजेशन, बिल्डिंग हो गया, स्टॉक हो गया, इन्वेस्टमेंट हो गया, डेटर्स हो गया, कैश तो आप कैश अकाउंट में लेके जाएंगे। तो आपने realisation account debit to building account, तो रियलाइजेशन में आपने बिल्डिंग लेके गए थ्री लाख एटी थाउजेंड की, स्टॉक लेके गए टू लाख सिक्सटी थाउजेंड का, इन्वेस्टमेंट लेके गए वन लाख रुपीज का, डेटर्स आपने फिर लेकर गए कितने का, वन लाख फोर्टी थाउजेंड का। तो आपने एसेट्स को सारी रियलाइजेशन ट्रांसफर करे। कैश का बैलेंस है आपका सिक्सटी थाउजेंड, तो आपने कैश अकाउंट बनाया, कैश अकाउंट में आपने यहाँ पे सिक्सटी थाउजेंड लिख दी। उसके बाद वो आपसे कहते हैं कि आर्स करंट अकाउंट, तो यहाँ पे करंट अकाउंट सिर्फ आर का है, लेकिन आपने करंट अकाउंट बनाने की जरूरत नहीं। अल्टीमेटली अब फर्म डिसॉल्व हो रही तो आर करंट अकाउंट का बैलेंस उसने कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर के लिए सबका सेटलमेंट करेगा। तो आर का ये करंट अकाउंट का डेबिट बैलेंस है, तो आपने ट्रांसफर करे, सपोज ये करंट अकाउंट है, करंट अकाउंट का ये डेबिट बैलेंस है, तो ये आर्स करंट अकाउंट है, कितना अमाउंट है वो एट्टी थाउजेंड, तो एट्टी थाउजेंड यहाँ पे इसके डेबिट साइड में लिखा हुआ है, तो ये बैलेंस आया अस्सी हजार रुपए, उसको अपन ने ट्रांसफर कर दिए कैपिटल अकाउंट। तो यहाँ पे R's capital account debit और आर्स करंट अकाउंट, तो कैपिटल अकाउंट को आपने डेबिट कर दिए एट्टी थाउजेंड रुपीज से। अब देखो आगे क्या कहता हूं आपसे, आपने अब एक एक पॉइंट अपने को रीड करना, उसका इफेक्ट देते जाना है।
तो अपने से यहाँ पे कहते हैं कि a cheque for rupees fourteen thousand receive from debtor was not recorded in the books and was misappropriated by R. वो कहता है कि अपने को चेक फोर्टीन थाउजेंड रुपीज से कोई डेटर से मिला था। अब वो डेटर्स को क्या हुआ, <coughs> वो फोर्टीन थाउजेंड रुपीज का डेटर से मिला था, लेकिन क्या हुआ कि आर ने वो पैसा खुद नहीं रख लिया। अगर पैसा मिलता, अब अपने एसेट्स लायबिलिटी अकाउंट तो क्लोज कर दिए, तो इफेक्ट एसेट अकाउंट में मत देना, रियलाइजेशन में होगा, ठीक है। अगर अपने को कैश मिलता तो अपन क्या एंट्री पास करते, cash account debit to realisation account, लेकिन कैश तो पार्टनरशिप फर्म में आया ही नहीं, तो लेके कौन गया, आर लेके गया। तो R's capital account debit to realisation. अगर पैसा मुझको मिलता तो मैं एंट्री पास कर, पार्टनरशिप फर्म को मिलता तो एंट्री पास करते थे cash account debit to realisation account. वो तो आर लेके भाग गया, तो उसके अकाउंट को अपन डेबिट करेंगे, उसके कैपिटल को उतने से कम करेंगे। So R's capital account debit fourteen thousand to realisation account. अब realisation account, it it is realisation account, हाँ ये रहा ना, ठीक है। ये फोर्टीन थाउजेंड, फोर्टीन नहीं कितना पैसा है, इस फोर्टीन थाउजेंड तो उन्हें क्रेडिट करना चाहिए, सी ए क्रेडिट, ओके, ये फोर्टीन थाउजेंड, ठीक है। तो R's capital account debit to realisation. अब उसके बाद कहता है अपने से investment costing rupees sixteen thousand sold by rupees twenty two thousand. अब इन्वेस्टमेंट तक कोई सोलह हजार का बाईस हजार रुपए में बेचे, and the funds transfer to his personal account. His personal account मतलब आर, आर भैया चोरी चकारी यहाँ पे कर रहे, उनको जो सोलह हजार का इन्वेस्टमेंट उन्होंने बेच दी बाईस हजार और अपने पर्सनल अकाउंट में पैसा ले ली। तो अगर हम इन्वेस्टमेंट बेचते हैं एंट्री पास करते cash account debit to realisation account, ये एंट्री पास होती थी ना। लेकिन आपने वो कैश तो आई नहीं अपने पास, वो तो आर भैया ने अपने अकाउंट में, तो आर से अपने को लेना है, तो entry will be real, entry will be R's capital account debit, R's capital account debit to realisation, same ऊपर की जैसी, ठीक है। तो यहाँ पे उसके कैपिटल अकाउंट को आप डेबिट करेंगे बाईस हजार रुपए से, और ये बाईस हजार रुपए से रियलाइजेशन को आप क्रेडिट करेंगे। अब उसके बाद कहते हैं creditor agree to take over investment of the book value of rupees eighteen thousand. तो क्रेडिटर बोलते हैं जो इन्वेस्टमेंट है जिसकी बुक वैल्यू अठारह हजार रुपए, वो मैं छब्बीस हजार रुपए में ले लेता। जिसकी बुक वैल्यू कितनी है बच्चों, अठारह हजार रुपए, वो मैं छब्बीस हजार रुपए में ले लेते। And rest of the creditor were paid. अब बचे हुए क्रेडिटर, बचे हुए क्रेडिटर को पांच परसेंट डिस्काउंट पे पे करना। अब इसको समझना, क्रेडिटर अपने है कितने के पहले तो वो देखो, क्रेडिटर्स जो थे अपने यहाँ पे एक लाख साठ हजार रुपए के क्रेडिटर थे, तो आप यहाँ पे वर्किंग नोटिस पे बनी हुई होंगी। एक लाख साठ हजार रुपए के क्रेडिटर है, छब्बीस हजार रुपए के, तो वो बोले कि उनको क्या दे दो, उनको छब्बीस हजार रुपए के आप उन्होंने आप थर्ड पॉइंट में देखो तो उन लोगों ने इन्वेस्टमेंट लेके चले गए, इन्वेस्टमेंट छब्बीस हजार रुपए लेके, और जो बचा उसमें से बोल रहे कि फाइव परसेंट डिस्काउंट दे दी, तो जो बचे हुए फाइव परसेंट डिस्काउंट दे दिए। तो आपने क्रेडिटर को पे किया तो एंट्री पास होती है realisation account debit to cash account. तो आप यहाँ पे देखोगे रियलाइजेशन अकाउंट को उन्होंने डेबिट करेंगे one twenty seven three hundred to cash account, एक कैश अकाउंट आपने पे करे one twenty seven thousand three hundred. Okay, simple है। अब यहाँ पे <clears throat> वो कहते नेक्स्ट कहता है कि other asset realise as follow. अब उन्हें बिल्डिंग 110% बुक वैल्यू पे रियलाइज, स्टॉक दो लाख चालीस पे, and rest of the investment. What is rest of the investment? Rest of the debtors. उसमें बात करता हूँ, पहले बिल्डिंग और स्टॉक पे कहता हूँ, उसको बेचे तो entry will be cash account debit to realisation account. तो कैश को आपने बिल्डिंग में डेबिट करे या दस परसेंट कम करके आपने ये दस परसेंट बढ़ा के one hundred ten percent of book value, मतलब टेन परसेंट बढ़ा के फोर लाख एटीन थाउजेंड और ये two lakh forty, cash account debit to realisation, realisation को वहां क्रेडिट कर दिए। लेकिन वो कहते हैं कि रेस्ट ऑफ द इन्वेस्टमेंट आपके जो थे वो आपने उसको बेचे चौदह हजार के प्रॉफिट पे और रेस्ट ऑफ द डेटर्स को आपने दस परसेंट डिस्काउंट पर उनसे रियलाइज हुआ। तो इसकी भी वर्किंग नोट यहाँ पे बनी हुई होंगी। अब यहाँ पे इन्वेस्टमेंट की बात करूँ तो टोटल इन्वेस्टमेंट में आपको क्वेश्चन में दिए एक लाख रुपए के, उसमें याद है सोलह हजार रुपए के तो वो लेकर चले गए था, मिस अप्रोप्रिएशन बाय आर ने लेकर चले गए था सोलह हजार रुपए की इन्वेस्टमेंट, तो वो चले गए, बचे कितना एटी फोर। अब एटी फोर में से एटीन थाउजेंड रुपए के क्रेडिटर लेके चले गए थे। क्वेश्चन में दिया हुआ है, यहाँ पे ध्यान दो, ये क्वेश्चन में दिया हुआ है, यहाँ पे ये सोलह हजार रुपए के ये इन्वेस्टमेंट जिसकी बुक वैल्यू सोलह हजार बाईस में बेची तो उसका इफेक्ट दे दी, लेकिन सोलह हजार से इन्वेस्टमेंट तो कम है, वो कौन लेके गया था आर, क्रेडिटर लेकर गए थे आपके अठारह हजार रुपए के, ठीक है। तो ये सोलह हजार रुपए, ये सोलह हजार रुपए और ये अठारह हजार रुपए वहां से आपने माइनस, तो जो ये बचे हुए उसको आपने चौदह हजार रुपए के प्रॉफिट पे बेचे, तो plus fourteen thousand that's come eighty thousand, इतने पे बेचे। तो cash account debit to realisation account, cash account debit to realisation, तो कैश अकाउंट को आपने यहाँ पे डेबिट करें, cash account debit eighty thousand to realisation को अपन क्रेडिट करिए। अब वो डेटर्स with rest of the debtors आपने दस परसेंट के डिस्काउंट पे, रेस्ट ऑफ द डेटर्स आपने दस परसेंट की क्या करे, डिस्काउंट पे करे। अब ध्यान से इस चीज को समझना, तो डेटर्स बचे कितने, आप इसकी भी वर्किंग नोट बनाए होंगे शायद, यस। डेटर्स थे कितने के आपके बेटा, एक लाख चालीस हजार रुपए के टोटल डेटर्स थे आपके। अब आप क्या हुआ था, एक लाख चालीस में से जो वो आर लेकर चले गया था चौदह हजार रुपए डेटर्स थे, तो उसने खुद ही ने ले लिया था, तो डेटर्स हमारे उतने से खुद ही ने ले लिया, मतलब पैसे ले लिया था, डेटर्स उतने से कम हो गए, बचे एक छब्बीस, उसमें से टेन परसेंट डिस्काउंट, तो ये आपके एक लाख तेरह हजार चार सौ। तो cash account debit to realisation account, आपने कैश अकाउंट को यहाँ पे डेबिट करे और रियलाइजेशन अकाउंट को आपने क्रेडिट करे, टोटली चारों से जो चारों पेमेंट है उसको यहाँ पे क्रेडिट कर दिया। ओके, अब ये हो गया ट्रीटमेंट। अब फिफ्थ कहता है वो आपसे कि bills payable were settled at a discount of rupees one thousand, bills payable को एक हजार के डिस्काउंट पे सेटल करें। So realisation account debit to cash account एक हजार रुपए कम करके, तो यहाँ पे रियलाइजेशन को आपने डेबिट करे, रियलाइजेशन को डेबिट करे, ये एक हजार रुपए कम करके और कैश अकाउंट को यहाँ पे क्रेडिट करे। फिर कहते हैं कि एक्सपेंसेस से लिक्विडेशन के सोलह हजार रुपए, तो realisation account debit to cash account. Institute पता नहीं कि ऊपर नीचे सीक्वेंस में नहीं लिखे, चलो ठीक है, कोई इसमें फर्क नहीं पड़ता। So realisation account debit to cash account. उसके बाद it was found that found out that the realisation from R's private से वुड ओनली बी रुपीज फोर्टीन, उसे चौदह हजार रुपये आएंगे क्योंकि इंसॉल्वेंट होंगे, जो भी रीजन है। आर से अपने को चौदह हजार आएंगे, तो cash account debit R's capital account, तो कैश में चौदह हजार रुपये आया और आर के कैपिटल को आपने क्या कर दिया, क्रेडिट कर दी चौदह हजार रुपये से। खत्म हो गई बात। अब रियलाइजेशन का आपका प्रॉफिट आया, ये पार्टनर्स को उनके प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में बांट देते हैं, तो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में आपने पार्टनर्स के कैपिटल बांट दी। अब जो पार्टनर से रिकवरी नहीं होने वाली उसका डेबिट बैलेंस आएगा, तो उन्होंने इसकी भी वर्किंग नोट कर दी हमारे यहाँ पे, तो उसका डेबिट बैलेंस आ रहा है एटी, उसका ओपनिंग बैलेंस था यहाँ पे, यहीं से हो जाएगा, ठीक है। ओपनिंग बैलेंस था उसका एटी थाउजेंड। कैलकुलेटर लेंगे आप हाथ में, Eighty thousand, eighty plus fourteen thousand plus twenty two thousand, तो ये आ गया आपका एक लाख सोलह हजार, ठीक है, ये एक लाख सोलह हजार हो गया, minus seventeen thousand seven seven eight minus five five seven eight minus fourteen thousand, तो इसका जो बैलेंस आ रहा है वो आ रहा है आपका, वो कितना आ रहा है यहाँ पे सेवन एट सिक्स फोर फोर, ये देखो सेवन एट सिक्स फोर फोर का बैलेंस आ रहा है। अब ये कौन यहाँ पे गार्नर वर्सेस मूर है तो उसने कुछ बोला नहीं है, तो नॉर्मल होगा solvent partners capital account debit to insolvent in the profit sharing ratio. तो इसको उन्होंने बांट दी प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो, जो रिमेनिंग पार्टनर्स का प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो था उसमें बांट दिया गया, वो इतना इतना उनका ये आया, इतनी इस रेशियो में बांटा। तो solvent partners capital account debit to insolvent partner, तो solvent partners capital account debit उसको उन्होंने डेबिट करे और इंसॉल्वेंट पार्टनर को क्रेडिट करे। इंसॉल्वेंट पार्टनर हमारे आर भैया थे, इनको उन्होंने क्रेडिट कर दिया, हो गया। इतना सिंपल है लाइफ। ये ये इसको आपने बैलेंस आ गया, तीनों के क्रेडिट बैलेंस आया, रिमेनिंग पार्टनर को पेमेंट कर देंगे, तो partners capital account debit to cash account, खत्म क्वेश्चन, ठीक है। तो ये आपका आरटीपी का सेम क्वेश्चन आपने क्लास में तो बहुत एडवांस एडवांस क्वेश्चंस किए, सिंपल क्वेश्चन है, ओके। अब उसके बाद यहां पर हम लोग आते हैं डिस्कशन पे, हमारे आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब मैं आता हूँ पीस मिल डिस्ट्रीब्यूशन पे, ठीक है। तो आरटीपी में आपके और एक क्वेश्चन आपको इस बात कन्वर्जन वाला, लेकिन ठीक है, तो कन्वर्जन वाला है, लेकिन मैं पीस मिल डिस्ट्रीब्यूशन पे आपसे थोड़ा सा यहाँ पे डिस्कस कर लेता हूँ और उसके बाद फिर अपन वो कन्वर्जन वाले पे बात करेंगे। नाउ पीस मिल डिस्ट्रीब्यूशन. अब पीस मिल डिस्ट्रीब्यूशन में क्या होता है, इसमें दो मेथड होते हैं, यू नो दैट. अब पहले अपन बात कर लेते कि पीस मिल डिस्ट्रीब्यूशन होता क्या था। अब ये जरूरी तो नहीं है कि जब कोई कंपनी डिसॉल्व हो रही तो सारी की सारी एसेट एक साथ ही बिके, ऐसा जरूरी तो नहीं है। सपोज यहाँ पे आप एसेट साइड में देखो तो बिल्डिंग है पचास हजार की, फर्नीचर है बीस हजार का, डेटा है चालीस हजार रुपए का, स्टॉक है पचास हजार का। तो ये एसेट से एक एक करके बिक रही। सपोज ये पचास हजार की पचास हजार में बिकी, बीस हजार की बीस हजार में बिकी। सपोज ये डेटर्स में से चालीस में से अपने को तीस हजार ही मिलेंगे और स्टॉक आपने पचास का पंद्रह में बेचे। अब एक एक करके बिक्री। अब आपको liabilities pay off for the piece meal distribution, piece piece में एसेट्स आपकी बिक्री, तो आप ऑब्वियसली पेमेंट भी पीस पीस में होंगी। तो सबसे पहले किसको पे करेंगे, जैसे हमने इस चैप्टर की शुरुआत के रिवीजन में डिस्कस किए थे, सबसे पहले आउटसाइडर को। तो आपके पचास हजार रुपए पहली एसेट के आपने आपके पास ये बेचने पे आए, तो आप फिफ्टी थाउजेंड रुपीज आप क्या करेंगे यहाँ पे पचास हजार रुपए या आपको फिफ्टी थाउजेंड रुपीज ये पहली एसेट्स आपको बेचने पे, ये वाली पहली एसेट आपको बेचने पर ये पचास हजार रुपए आए, तो आपने क्या करेंगे, क्रेडिटर्स के आपने पे कर दी, क्रेडिटर को पे कर दी, ठीक है। दूसरी फिर आपके बीस हजार रुपए है, तो आपने कोई पार्टनर का अगर लोन फर्म को उसने दिया तो वो आप पे करते हो, तो यहाँ पे बीस हजार रुपए पे कर। अब ये तीस हजार रुपए आए तो अब ये पार्टनर्स के कैपिटल में बटेगा। लेकिन समझना इस मेथड में क्या होता है, एक मैक्सिमम लॉस मेथड होता है। तो यहाँ पे कैपिटल था आपका थर्टी थाउजेंड रुपीज का, पार्टनर्स का थर्टी ट्वेंटी फोर्टी, तो टोटल हुआ नब्बे हजार रुपए। अब आपके पास यहाँ पे ये शुरुआत की दो एसेट तो चली गई, वो आई और आपने आउटसाइडर को पैसा दे दी, पार्टनर्स के लोन दे दिए। अभी जो तीस हजार रुपए आए तो मैं कहता हूं कि मेरे को नब्बे हजार रुपए पार्टनर्स को देना है, नब्बे हजार रुपए पार्टनर्स को नाइन्टी थाउजेंड रुपीज मुझे पार्टनर को देना है, लेकिन मेरे पास है कितना भी तीस हजार रुपये ना डेटर। तो मैक्सिमम लॉस मेथड हम ऐसा अज्यूम करते हैं कि भाई ये मैक्सिमम, इसके आगे अगर कोई एसेट रियलाइज नहीं हुई, एसेट रियलाइज कोई नहीं हुई, तो बेटा आप नब्बे हजार माइनस तीस कर लो, क्योंकि तीस अभी डेटर्स में से है, तो आपका बचा हुआ नुकसान कितने का होगा मैक्सिमम सिक्सटी थाउजेंड का। तो वो उनके प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में बांट देते हो और जो बचता है बैलेंस वो आप उनको देते हो। तो आप यहाँ पे बचा कितना है, यहाँ पे दस नील ट्वेंटी, तो ये जो तीस हजार रुपए डेटर्स है, दस हजार और तीस बीस हजार रुपए इसको अपन दे देंगे। इसमें एक क्वेश्चन भी अपन डिस्कस कर रहे थे, ठीक है, डोंट वरी। उसके बाद इन लोगों को क्या सेकंड, फिर उसके देखिए एसेट रियलाइज पंद्रह हजार रुपए में गए, तो आपको पार्टनर्स को देना कितना था, आपने यहाँ पे नाइनटी में से थर्टी दे दी तो बचा कितना सिक्सटी। अब सिक्सटी थाउजेंड में से आखिरी देना है पार्टनर्स को और एसेट रियलाइज आखिरी फिफ्टीन थाउजेंड, तो मैक्सिमम लॉस कितने का फोर्टी फाइव थाउजेंड का। अभी forty five thousand loss partner bear कर, बेयर करेंगे, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में बांट दिए, तो जो बैलेंस आया आपका उतना अपने को देना। तो ये जो पंद्रह हजार रुपए पांच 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 आपने दे दिए और ये एक्चुअल लॉस हो ना। अब आपने सिक्सटी में से पंद्रह भी दे दी तो बचा कितना फोर्टी फाइव, और अब आगे कोई एसेट रियलाइज होने वाली नहीं, तो this forty five, this forty five thousand is a is actual loss. तो फोर्टी फाइव थाउजेंड क्या हुआ आपका एक्चुअल लॉस है। इतनी चीज आपको समझ में आई बेटा। अब ध्यान से इस पे इंस्टीट्यूट ने आरटीपी में कोई क्वेश्चन अपने को दी नहीं, लेकिन एक क्वेश्चन मैं रेगुलर बैच का कोई ले लेता हूं, ठीक है, जस्ट गिव मी वन मिनट, ठीक है, कौन सा ले लो, ये ले लेते चलो जो सामने स्क्रीन पे दिख रहा है, ठीक है, अमर अकबर एंथनी, ठीक है, ओके। अब देखो यहाँ पे कहता है Amar Akbar and Anthony are in partnership, the profit is either is their balance sheet as at 31st March 2010 on which date they dissolve partnership, they share profit and profit in the ratio five to three to two. उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो कितना फाइव टू थ्री टू टू। तो क्रेडिटर्स eighty thousand, plant and machinery sixty, फिर लोन अमर पार्टनर दी था ट्वेंटी थाउजेंड, कैपिटल अमर अकबर एंथनी, फिर assets premises stock debtor. It was agreed it was agreed to repay the amount due to the partner as and when the asset were realise. तो सबसे पहले एसेट रियलाइज हो आपकी, मैं आता हूँ ये तीन एसेट रियलाइज हुए। अब सबसे पहले इसको समझना कि आपने इसका, आपने को यहाँ पे मैक्सिमम लॉस मेथड से सब ये कर रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर इसने सबसे पहले लिखा कि बैलेंस आपके पास कैश का कुछ बैलेंस था कि नहीं, आउटसाइड लाइबिलिटी कितनी थी, तो आउटसाइड लाइबिलिटी आप देखते हो यहाँ पे, तो आउटसाइड लाइबिलिटी आपकी ये थी क्रेडिटर्स की अस्सी हजार रुपए की, ठीक है। उसके अस्सी हजार रुपए फिर पार्टनर का लोन था बीस और पार्टनर्स की कैपिटल अकाउंट। तो यहाँ पे एट्टी थाउजेंड आउटसाइडर को देना है, पार्टनर का लोन है बीस हजार, पार्टनर का लोन कितना आपका बीस हजार रुपए, और उसके बाद फिर partners capital Amar Akbar Anthony, Amar Akbar Anthony आपका एक लाख तीस हजार और नब्बे हजार, ठीक है। अब उसके बाद एक एक करके अपन डिस्कस करते हैं कि एसेट्स बिकेंगी तो सबसे पहले अपन किसको देते हैं, बाहर वालों को। तो आपकी पहली एसेट क्वेश्चन में कहते हैं कि रियलाइज हुई आपकी कितने सिक्सटी थाउजेंड रुपीज से। अब सिक्सटी थाउजेंड रुपीज से रियलाइज हुई तो ये आपके पास सिक्सटी थाउजेंड रुपीज ये आपके पास सिक्सटी थाउजेंड रुपीज आपके पास आए। तो सिक्सटी थाउजेंड रुपीज सबसे पहले अपन आउटसाइडर वाले को देंगे तो पहले ओपनिंग बैलेंस कुछ भी नहीं था, सिक्सटी आए, अभी चले गए सिक्सटी यहां से माइनस, या आउटसाइडर को आपने सिक्सटी दे दी, तो कैश आपकी जीरो पे आ गई, ये एटी माइनस सिक्सटी ये आपका ट्वेंटी का बैलेंस बचा है। फिर आपकी और एक एसेट रियलाइज वो कहता है वन फोर्टी सिक्स की, तो यहाँ पे वन फोर्टी सिक्स की फिर एसेट आपके पास ये रियलाइज हुई।
अब आप पेमेंट करोगे तो 146 में तो अभी भी आउटसाइडर के 20 देना बचे तो वो 20,000 दे देंगे, और फिर पार्टनर्स का लोन है 20 तो वो 20 दे देंगे, पार्टनर्स को लोन दे दी। तो 146 में से 20 20 माइनस हो गए तो 1,06,000 बचे, अपन आउटसाइडर सबको दे दिए। अब अपन आते हैं बेटा कि अपने को जो पार्टनर को देना, पार्टनर को टोटल कितने देना है अपने को, 1,30,000 एंड 90, तो 2,20,000 टोटल पार्टनर्स को देना है। अपने पास है कितने फिलहाल, कितने आगे जब एसेट रियलाइज होंगे जबकि जब फिलहाल अपने पास कितने बेटा, फिलहाल अपने पास है 1,06,000, तो 2,20,000, 2,20,000 में से एक लाख, दो लाख बीस हजार में से एक लाख छह हजार रुपए माइनस कर दूं तो that will maximum loss, that's come 1,14,000। तो आपने क्या करा 1,14,000 इनके प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में बांट दिए। अब प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में लॉस को बांटते तो जो, जो बचा उतना उनको अपन देंगे, लेकिन एक पार्टनर का फिर डेबिट बैलेंस आ रहा है, मतलब उससे लेना आ जा रहा है, तो वो डेफिशिएंसी, तो वो आपको इंस्टीट्यूट में जनरली देखे पीस मील डिस्ट्रीब्यूशन, जब भी कोई डेफिशिएंसी अगर कोई पार्टनर की आ जाए तो डिस्ट्रीब्यूट इन कैपिटल रेशियो, इसीलिए इसको वो रिमेनिंग पार्टनर्स बेयर करेंगे in their capital ratio, that is ten is to nine. तो टेन इज टू नाइन में 4,200 के दोनों ने बेयर करे, तो उसके बाद फिर जो बैलेंस आ रहा है तो फिर 1,06,000 रुपए अपन जो अमर और एंथनी पहले और तीसरे पार्टनर उनको अपन इतना दे देंगे, क्योंकि इसकी डेफि याद रखना पॉइंट थोड़ा सा अलग है, डेफिशिएंसी कोई पार्टनर है तो ये रिमेनिंग पार्टनर्स को बेयर करे, रिमेनिंग पार्टनर्स बेयर करेंगे, यहाँ पे ये इनको दे दिए तो यहाँ पे इससे हटाए और यहाँ दोनों से इसमें से माइनस करे, तो जो फिर जो बैलेंस आ रहा है वो फिर वो पार्टनर्स को अपन दे देंगे। अब अपने कैश भी आउटसाइड लाइबिलिटी भी दे दी अपन ने, ये भी दिया, पार्टनर्स को कुछ कैपिटल भी दे दी। उसके बाद एक और एसेट रियलाइज 94,000 में, तो यहाँ 94,000 में रियलाइज कैपिटल बचा कितना देने का 1,14,000 का, और अपन 1,14,000 में से 94,000 ही हमारे पास कैश अवेलेबल, तो बचा हुआ हो गया दैट इज मैक्सिमम लॉस। तो ये 20,000 उनके प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में बांट दिए, तो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में बांटे बाद ये लॉस को बांटे बाद कितना कैपिटल का बैलेंस आ रहा है उतना अपन के पास कैश अवेलेबल, उतनी कैश अपन इन पार्टनर्स को इतनी दे देंगे। तो मगर ये सर ये इतने में से आपने 1,14,000 में से 94 दे दिए तो भी 20,000 रुपए बैलेंस कैपिटल में अभी भी दिख रहा है, लेकिन that is their actual loss, क्योंकि अब वो एक्चुअल लॉस है उन लोगों का, क्योंकि अब कोई एसेट रियलाइज हुई नहीं। एसेट रियलाइज होती तो फिर वो 20,000 रुपए भी अपन बांट दे, लेकिन ऐसा कुछ भी हुआ नहीं है, तो वो that is their actual loss. तो मैक्सिमम लॉस मेथड में क्या कर रहे हैं, पहले आप आउटसाइडर को दे रहे, फिर पार्टनर्स का अगर कोई लोन है तो वो दे दे रहे, और उसके बाद फिर अपने को देखना रहेगा पार्टनर्स को कोई लोन है तो वो दे दे रहे, उसके बाद अपन पार्टनर्स को जो भी उनका कैपिटल का बैलेंस है अपन देखते हैं कि कितने एक एक एसेट रियलाइज हो रही है, तो जो भी कैपिटल का बैलेंस है जो एसेट रियलाइज उसका पैसा उसमें से हटा दो, जो भी बचता that is the maximum loss, वो उनके प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में बांटते, जो बचता उतना उनको देते, और ये प्रोसेस कंटिन्यू चलती जाती चलती जाती जब तक आखिरी एसेट पूरी बिकती नहीं है। ओके, अब आप लोगों को यहाँ पे एक और मेथड है, एक और मेथड है दैट इज इसी में पीसमील डिस्ट्रीब्यूशन में एक मैक्सिमम लॉस मेथड हो गई, just give me 1 minute. Okay, higher higher देखो हायर रिलेटिव कैपिटल मेथड। अभी हायर रिलेटिव कैपिटल मेथड क्या है मैं थोड़ा आपको एक बार रिवाइज करा दूं, ठीक है। इसमें क्या होता है कि थोड़ा सा कंसेप्ट अलग होता है, है ना, किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट होता, बेसिक वो ही रहेगा कि पहले आप आउटसाइडर को देंगे, ठीक है, पहले आप आउटसाइडर को देंगे, उसके बाद आप किसको देंगे, पार्टनर्स ने अगर कोई लोन देखे रखा तो पार्टनर्स का लोन देंगे, तो पहले आउटसाइडर को दे रहे, पार्टनर्स का कोई लोन बचे तो पार्टनर्स का आप लोन दे दोगे और उसके बाद फिर पार्टनर्स के कैपिटल का देना शुरू करते हैं। लेकिन पार्टनर्स के कैपिटल को कैसे दो, उनका वो मैक्सिमम लॉस मेथड वाला नहीं, नहीं मैक्सिमम लॉस मेथड नहीं, यहाँ पे बेस कुछ और है। अब वो क्या कह रहा है इसको अपना समझना कि हायर रिलेटिव कैपिटल मेथड कहता है क्या। पीसमील डिस्ट्रीब्यूशन में दो मेथड, एक मैक्सिमम लॉस मेथड, एक हायर रिलेटिव कैपिटल मेथड। तो हायर रिलेटिव कैपिटल मेथड आपको क्या कहती है उसको बहुत अच्छे से आप समझेंगे। अब देखो कैपिटल सपोज तीन पार्टनर है, पार्टनर ए बी सी, एक का कैपिटल एक लाख, दूसरे का एक लाख बीस, तीसरे का एक लाख तीस, टोटल हो गया तीन लाख पचास हजार रुपए। अब अगर इनका profit sharing ratio suppose equal है one is to one is to one, अब मैंने कहा कि इसने एक लाख के लिए इसका एक शेयर के लिए इसने एक लाख कंट्रीब्यूट किया, इसने एक शेयर के लिए एक लाख बीस कंट्रीब्यूट किया और इसने एक शेयर के लिए एक लाख तीस। तो ऑब्वियसली यहाँ पे इसको अपने को डिवाइड करना, जो उनका कैपिटल का बैलेंस उनके प्रॉफिट जितने शेयरिंग रेशियो से डिवाइड करो तो कैपिटल पर शेयर आ जाता है। तो यहाँ पे एक शेयर के लोगों ने इतना इतना कॉन्ट्रीब्यूट कॉन्ट्रीब्यूट करता है। अगर आप यहाँ पे ऑब्जर्व करो तो आप तो ये कहोगे ना सर कि यहाँ पर अगर मैं ए को देखूं तो ए ने कॉन्ट्रीब्यूट एक शेयर के लिए एक लाख किया, बी ने कॉन्ट्रीब्यूट यहाँ पे एक शेयर के लिए एक लाख बीस किया और सी ने एक शेयर के लिए कितना कॉन्ट्रीब्यूट किया, एक लाख तीस हजार रुपए। तो इतना इन लोगों ने यहाँ पे कॉन्ट्रीब्यूट कर, इतना इन लोगों ने कॉन्ट्रीब्यूट यहाँ पे करे एक शेयर के लिए। तो यहाँ पे बी और सी तो ऑब्वियसली ऑब्जेक्शन रेज करेंगे, बोलेंगे भाई साहब ए तो एक शेयर के लिए एक लाख कंट्रीब्यूट करा, बोलेंगे हम लोग अपने एक शेयर के लिए एक लाख बीस और एक लाख तीस इनफैक्ट उन्होंने कंट्रीब्यूट करे। तो यहाँ पे आपका एडजस्टेड कैपिटल अपने को कैलकुलेट करना होता है। यहाँ पे तीनों में तो जिसका सबसे कम होता है, जिस जिसका कैपिटल पर शेयर सबसे कम होता है उसको अपन बेस लेते। तो इसने एक शेयर के लिए एक लाख किया तो ये एक लाख आ गया। इसमें अगर बी भी अगर एक शेयर के लिए करता तो वो एक लाख, सी भी एक शेयर के लिए करना चाहिए तो एक लाख, तो एक एक लाख करना चाहिए था एक शेयर के लिए तीनों ने। लेकिन यहाँ पे बी ने देखो ज्यादा किया, एक लाख बीस किया, एक लाख एक लाख करना चाहिए था, एक लाख बीस किया तो बीस हजार रुपए से ज्यादा किया। अब यहाँ पे उसने एक लाख रुपए, एक लाख रुपए करना चाहिए था, एक लाख तीस किया तो तीस हजार रुपए से ज्यादा किया। तो ये हो गया एक्सेस कैपिटल। तो ए को तो हटा दो भैया यहाँ पे, ए को तो ठीक है, यहाँ पे ए ने तो कोई एक्सेस कैपिटल दी। अब बी और सी में भी फिर दूसरा झगड़ा आ गया, यहाँ पे क्या झगड़ा आ गया, एक्सेस का भी कुछ एक्सेस हो सकता है क्या, वो देखते हैं अपन। तो यहाँ पे देखो इसने यहाँ पे बी ने एक शेयर के लिए कितना एक्सेस दिया, बीस हजार रुपए, सी ने एक शेयर के लिए कितना एक्सेस दिया, तीस हजार रुपए। तो सी तो बोलेगा ना मैंने ज्यादा दिया हूं, तो दोनों में से जो लोअर, जैसे यहाँ पे आपने लोअर लिए थे वो लोअर अपने को लेना बीस हजार रुपए। तो एक शेयर, एक एक्सेस शेयर के लिए इसने बीस हजार दिया, तो अगर इसने भी बीस हजार देना चाहिए था तो इसने एक्सेस बीस हजार रुपए देना चाहिए था एक शेयर के लिए, इसने दिया कितना, तीस हजार, तो इसने ज्यादा कितना दे दिया, दस हजार रुपए। तो जब आप ऑर्डर ऑफ पेमेंट, जब पहले तो आउटसाइडर को देंगे, पार्टनर्स का लोन देंगे, लेकिन जब पार्टनर्स को देने की बारी आएगी सबसे पहले जो अल्टीमेट एक्सेस कैपिटल होता है ना वो देते हैं ये दस हजार रुपए। उसके बाद जो एक्सेस कैपिटल होता है वो देते हैं अपन यहाँ पे ये बीस, बीस और बीस या, और उसके बाद जो आपका शुरुआत में जो आपका एक एक लाख वो, तो आपको ऑर्डर ऑफ पेमेंट बनाना होता है कि जैसे यहाँ पे देखो सबसे पहले अल्टीमेट एक्सेस जो दस हजार रुपए ये था, अब यहाँ पे जो यहाँ पे फिर ये बी और सी का ये बीस बीस हजार, मतलब ये एक्सेस तो ये था बीस और तीस, बी और सी ने मिला के इसने बीस और इसने तीस दिया था, लेकिन उसके तीस में एक अल्टीमेट एक्सेस भी था, तो वो दस और बीस ऐसा हो गया, दस और बीस ऐसा हो गया, और जो नॉर्मल जो था उनका एक एक लाख रुपए। तो जब आप पेमेंट करेंगे सबसे पहले आ, सबसे पहले सी के 10 पार्टनर को, फिर बी के 20 और सी के 20, और कभी फिर सी के, फिर आपके थर्ड इसमें फिर एक एक लाख रुपए तीनों को देंगे। लेकिन कभी ऐसा भी होता है कि जब पार्टनर्स को आप दे रहे हो, सपोज यहाँ पर 20 20 दोनों को देना अपने को, बी और सी को 20 20 देना सेकंड वाले केस में, तो आप जब बेटा जब 20 20 दे रहे हो तो आपके पास 20 20 40 नहीं है, आपके पास 35 ही, तो फिर क्या, फिर उनके प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में अपन दे देंगे। वो अपन एक क्वेश्चन आरटीपी में नहीं दिया, लेकिन मैं एक डिस्कस कर लेते हैं क्वेश्चन कि आप क्या उस सिचुएशन में करेंगे। मगर ख्याल रखना, सबसे ये कोई डिफिकल्ट नहीं, लेकिन सबसे जो डिफिकल्ट मतलब सबसे जो इंपॉर्टेंट होता है इस क्वेश्चन में वो चीज होती है कि आप पहले ऑर्डर ऑफ पेमेंट पहले निकालो। तो एक टेबल बना लेते हैं, उसमें ऑर्डर ऑफ पेमेंट निकालते हैं कि भाई किस ऑर्डर में हमको पार्टनर्स के कैपिटल को डिस्चार्ज करना रहेगा। तो इस पे कोई क्वेश्चन में देखो, ओके क्लास का क्वेश्चन नंबर रेगुलर बैच में, ठीक है। अब ध्यान से आप इसको समझेंगे। अब देखो, Ajay enterprise a partnership firm in which A B and C are three partners sharing profit and losses in the ratio of four is to three is to three. The balance sheet of the firm as on 31st December 2011 is as below. A's capital 15,000, B's capital 7,500, C's capital 15,000, B's loan 4,500, sundry creditors 16,000, asset side factory building 24,160, plant and machinery, debtors, stock, cash and bank. वो अब आगे आपसे कहता है <coughs> on balance sheet date all the three partners have decided to dissolve their partnership. Since the realization of asset was protect, uh, mm, protracted, they decided to distribute amount as and when feasible, and for this purpose they appoint C, who was got who was to get as his remuneration 1% of the value of the asset realized other than cash at bank and 10% of the asset distributed to the partners. First installment, second installment, third installment, last installment, and dissolution expenses were provided for estimated amount of rupees 3000. The creditor were settled finally for rupees 15,900. Prepare a statement showing distribution of cash among the partner by higher relative capital method. अब समझो, कोई डिफिकल्ट कुछ भी नहीं है। सबसे पहले ये समझना है कि जब फर्म डिसॉल्व होती है तो पार्टनर्स को किस ऑर्डर में पेमेंट करना है, तो टेबल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन हमको बनाना होता है। तो टेबल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पे उन्होंने बना रखे, अब ध्यान से इसको समझेंगे। अब देखो यहाँ पे पार्टनर्स की कैपिटल जो है ए, बी और सी का 15,000, 7,500 और 15,000, ये पार्टनर्स के कैपिटल है। इनके प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो 4:3:3 है, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो 4:3:3 है। अब ये 15,000 डिवाइड बाय 5, 7,500 डिवाइड बाय 3 और 15,000 डिवाइड बाय 3 अगर इसको आप करते हो तो 3750, 2500 एंड 5000, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पे यहाँ पे आप ये आपने इनका ये आ गया पर शेयर आ गया, पर शेयर इन लोगों का आ गया, एक शेयर के लिए कितना कंट्रीब्यूट करे, एक शेयर के लिए कितना कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, ठीक है। अब ध्यान से आप मेरी बात सुनिए, तो यहाँ पे तो बोलेंगे सबसे इसमें लोवेस्ट इसका बी का 2500, तो उसका आप लेंगे। तो यहाँ पे इसने तीन शेयर के लिए 7500 किया, लेकिन इसने चार शेयर के लिए कितने करे 10,000, चार मल्टीप्लाई बाय 2500। यहाँ पे इसने तीन शेयर के लिए सी ने कितना किया 2500 मल्टीप्लाई बाय तीन, दैट्स कम 7500। तो इसने अपने अपने शेयर के लिए इतना कंट्रीब्यूट करना चाहिए था। तो ए ने कंट्रीब्यूट करना चाहिए था 10,000, उसने किया 15,000, तो उसका एक्सेस आ गया 5,000। इसने कंट्रीब्यूट करना चाहिए था 7,500, उसने करा भी 7,500 कंट्रीब्यूट, तो उसका एक्सेस आ गया जीरो। इसने करना चाहिए 7,500, उसने करा 15,000 रुपए, तो इसने 7,500 एक्सेस किया। अब एक्सेस कैपिटल ए और सी के केस में आ रहा है। अब कितना एक्सेस है, 5000 और 7500, उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो उनका four is to three, four is to three उनका profit sharing ratio, four is to three उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो। ध्यान से इसको समझिएगा बेटा। अब फोर इज टू थ्री उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो, अब यहाँ पे एक एक केस में देखोगे 5000 divide by four that's come one two five zero, यहाँ पे seven thousand five hundred divide by three two thousand five hundred. अब एक एक्सेस शेयर के लिए वन टू फाइव जीरो दे रहे हैं टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड, तो यहाँ पे जो लोवेस्ट रहता है उसको ले लेंगे वन टू फाइव जीरो, उसको मल्टीप्लाई बाय करेंगे फोर से, that's come five thousand, one two five zero multiply by three that's come that's come three seven five zero. अब यहाँ पे एक्सेस इनने पांच हजार सात हजार पांच सौ दी थी, लेकिन एक्सेस में भी कोई एक्सेस हो गया, देना था एक्सेस इनने पांच हजार, इनने थ्री सेवन फाइव जीरो, लेकिन इसने दिया सी ने सात हजार पांच सौ, तो सात हजार पांच सौ माइनस थ्री सेवन फाइव जीरो, तो बैलेंस बचा आपका थ्री सेवन फाइव अल्टीमेट एक्सेस। तो इसमें देख सबसे पहले अल्टीमेट एक्सेस और फिर ये आपका एक्सेस और उसके बाद आपका जो बेस आया था शुरुआत में। तो ऑर्डर ऑफ पेमेंट आपने निकाल लिया कि फर्स्ट किसको देना है, सेकंड किसको देना है, थर्ड किसको देना है, सॉरी ओके, तो फर्स्ट किसको देना है, सेकंड किसको देना है, थर्ड किसको देना है, आपने ऑर्डर ऑफ पेमेंट निकाल दिया। मगर पहले तो ऑब्वियसली अपन आउटसाइडर को देंगे, फिर आप लोगों का आपका आउटसाइड आउटसाइड लाइबिलिटी देंगे, पार्टनर्स लोन देंगे। लेकिन एक चीज ख्याल रखना, क्वेश्चन में उसने अपने से कहा है कि कोई आपने किसी को अपॉइंट कर उसको आप रेम्यूनरेशन दे रहे हो one percent of the asset realise other than cash and bank, जो भी एसेट रियलाइज हो रही है उसका एक परसेंट देना है, और जब आगे चल के आप कोई अमाउंट डिस्ट्रीब्यूट कर रहे पार्टनर को उसका टेन परसेंट हमको देना रहेगा। इस तरीके से क्वेश्चन टेन परसेंट अपने को जो भी पार्टनर्स को दे रहे हो उसका टेन परसेंट अपने को देना रहेगा। अब क्वेश्चन को अपन यहाँ पे देखते हैं कि भाई सबसे पहले आपने यहाँ पे आपने इसको देख लिया, यहाँ पे टेबल बनाया कि अपने पास कैश कुछ अवेलेबल है, ठीक है। तो कैश क्वेश्चन में दिया टू सेवेंटी फाइव कैश अवेलेबल है, तो टू सेवेंटी फाइव कैश अवेलेबल है, आउटसाइड लाइबिलिटी आपकी पंद्रह हजार नौ सौ है। तो आप बोलेंगे सर क्रेडिटर तो यहाँ पे सोलह हजार रुपए, लेकिन उसने बोला अपने कोई क्रेडिटर जो सोलह हजार रुपए दिख रहे उसको सेटल्ड कितने में दिखे पंद्रह हजार नौ सौ, तो एक्चुअल में लाइबिलिटी में पंद्रह हजार नौ सौ ही है। तो पंद्रह हजार नौ सौ की आपकी लाइबिलिटी है जो आउटसाइडर को देना है, पार्टनर का लोन है कोई चार हजार पांच सौ का, पार्टनर्स के कैपिटल। अब आपका सबसे पहले पैसा यहाँ पे रियलाइज हुआ जो आपका अठारह हजार छह सौ पचास। सो अठारह हजार छह सौ पचास जब रियलाइज हुआ तो याद रखना सबसे पहले यहाँ पे डिसोल्यूशन एक्सपेंसेस भी तीन हजार रुपए रखे, एस्टिमेट करके रखे कि डिसोल्यूशन एक्सपेंसेस कितने आपके तीन हजार, तो यहाँ पे तीन हजार रुपए आपके डिसोल्यूशन के एक्सपेंसेस के। तो यहाँ पे उसने क्या करा, पहले डिसोल्यूशन एक्सपेंस अलग कर दिया और उसके बाद याद रखना, देखो यहाँ पे स्क्रीन पे मैंने कहीं ना कहीं इसको लिखा होगा शायद, हाँ देखो सबसे पहले डिसोल्यूशन एक्सपेंस, फिर रेम्यूनरेशन पार्टनर का देना, दो तरह के रेम्यूनरेशन, एक one percent of asset realise and ten percent of payment to partners. फिलहाल शुरुआत में तो पेमेंट्स पार्टनर को नहीं रहेंगी, तो आगे चल के जब इसी क्वेश्चन में जब पार्टनर्स को पेमेंट आएंगी तो वन परसेंट ऑफ एसेट रियलाइज के साथ साथ ten percent of payment to partners भी आएंगी आउटसाइड लाइबिलिटी, ठीक है। आउटसाइड लाइबिलिटी आपको पे कर, आउटसाइड लाइबिलिटी आप पे करेंगे, फिर उसके बाद पार्टनर्स लोन, उसके बाद फिर कैपिटल आएगा आपका। ओके, इस चीज को ख्याल रखिए। अब यहाँ पे उसने डिसोल्यूशन, यहाँ पे डिसोल्यूशन एक्सपेंस दे दिया तीन हजार रुपये। अब यहाँ पे जो एसेट रियलाइज हुई ना one eight eighteen thousand six fifty, उसका वन परसेंट तो वन एटी सेवन राउंड ऑफ करो उसने वन एटी सिक्स पॉइंट कुछ फाइव जीरो आया, तो राउंड ऑफ करके वन एटी सेवन लिया, तो इतनी कैश बची। अब उसके बाद सबसे पहले अपन किसको देंगे बेटा, सबसे पहले अपने को आउटसाइडर को देना। आउटसाइडर को देना कितना है पंद्रह हजार नौ सौ, लेकिन बचे अपने fifteen thousand nine thirty eight, तो fifteen thousand nine thirty eight अपन ने यहाँ पे माइनस करे यहाँ से, तो पैसे हो गया जीरो आपके पास। अभी आउटसाइडर को अभी वन सिक्सटी टू देना है। फिर सेकंड एसेट आपकी रियलाइज हुई सत्रह हजार, क्वेश्चन में दी सत्रह हजार तीन सौ बीस, उसका पहले रेम्यूनरेशन दे दो वन परसेंट, तो सत्रह हजार तीन सौ बीस का वन परसेंट आपने रेम्यूनरेशन दे दी, इतनी कैश बची। जब कैश बची अभी भी आउटसाइडर को देना बचा वन सिक्सटी टू, तो आपने आउटसाइडर को वन सिक्सटी टू दिए। पार्टनर का कोई लोन है चार हजार पांच सौ का, चार हजार पांच सौ पार्टनर का लोन दे दी। उसके बाद कैश आपकी बची twelve thousand four hundred eighty five, twelve thousand four hundred eighty five आपकी ये कैश बची। अब twelve thousand four hundred eighty five, twelve thousand four hundred eighty five आपकी कैश बची। ओके, अब ये twelve thousand four eighty five आपकी कैश बची। अब उसके बाद क्या हुआ यहाँ पे कि यहाँ पे आप लोग यहाँ का रेम्यूनरेशन, अब आगे आप अपने को पार्टनर्स को दे रहे हैं, लेकिन ख्याल रखना आप रेम्यूनरेशन, लेकिन जो भी आप पार्टनर्स को दे रहे हो उसका टेन परसेंट भी अपने को रेम्यूनरेशन देना। तो ये जो एसेट यहाँ पे रियलाइज हुई इसका आपने वन परसेंट तो यहाँ पे ले लिए, लेकिन इसी आपने को ten percent on payment to partner. अब जो अपने पास बचे ट्वेल्व थाउजेंड फोर एटी फाइव, ये याद रखना, ये ये कैलकुलेशन लिखा हुआ है, इसमें से मेरे को दस, मेरे पास जो भी अमाउंट है इसमें से दस मेरे को रेम्यूनरेशन देना है दस परसेंट और हंड्रेड मेरे को पार्टनर को देना है। अगर सौ मैं पार्टनर को दे रहा हूँ, सौ मैं अगर पार्टनर्स को दे रहा हूँ तो दस मेरे को रेम्यूनरेशन देना है। तो जो total amount available that is one hundred and ten. तो ये ट्वेल्व थाउजेंड फोर एटी फाइव अगर हंड्रेड एंड टेन है तो टेन कितना उतना आपने रेम्यूनरेशन दे दी, और उसके बाद जो बचा वो पार्टनर को आप उनकी जो रैंक फर्स्ट में, तो रैंक फर्स्ट में आपका यहाँ पे सी था तो थ्री सेवन फाइव जीरो, तो थ्री सेवन फाइव जीरो दे दिया। अब उसके बाद बचा सात हजार छह सौ, वो जो सेकंड रैंक में जो थे, तो अब सेकंड रैंक में अपने पास सात हजार छह सौ ही बचे, लेकिन सेकंड रैंक में टोटल अपने को देना कुछ और ही था। सेकंड रैंक में अपने को टोटल देना था यहाँ पे एट सेवन फाइव जीरो, लेकिन एट सेवन फाइव जीरो है नहीं अपने पास, बचा कितना अपने पास सात हजार छह सौ ही है। तो फिलहाल सात हजार छह सौ दे देंगे अपन, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में आपने बांट दिए सात हजार छह सौ, सात हजार छह सौ के प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में आपने यहाँ पे बांट दिए, कैश हो गई खत्म। फिर एसेट रियलाइज दस हजार रुपए की, लेकिन ये कैलकुलेशन बड़ा इंटरेस्टिंग है, दस हजार रुपए जो एसेट रियलाइज उसका एक परसेंट अपने को रेम्यूनरेशन देना है, प्लस अब दस हजार में से एक परसेंट रेम्यूनरेशन दे देंगे तो बचेगा नौ हजार नौ सौ, नौ हजार नौ सौ में से फॉर एग्जाम्पल अगर सौ मेरे को पार्टनर को देना है तो दस मेरे परसेंट मेरे को रेम्यूनरेशन देना है, तो नौ हजार नौ सौ एक सौ दस है तो दस कितना वो आपने पार्टनर्स का रेम्यूनरेशन टोटल यहाँ पे निकाले, बचा कैश इतना, अब पार्टनर को दे। लेकिन पार्टनर को आप कैटेगरी थी जो थर्ड ऑर्डर में देना, उस, उससे पहले जो ऑर्डर नंबर टू के अभी भी बचा है, ऑर्डर नंबर टू में आपको सिक्स सेवन फाइव जीरो देना, आपने दिए थे सात हजार छह सौ, तो जो बचा हुआ है वन वन फाइव जीरो वो अपन को पार्टनर्स को बांटना पड़ेगा, जो कि बी और ए और सी उसको मिलने वाला, तो ए और सी को आप उनके प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में आप दे देंगे। अब आपने जो सेकंड कैटेगरी भी दे दी, उसके बाद कैश आपका बचा सेवन एट फाइव जीरो। अब अपन सी कैटेगरी थर्ड कैटेगरी भी देंगे जिसमें अपने को तीनों को देना, लेकिन अपने पास पैसा उतना नहीं बचा जितना थर्ड कैटेगरी में देना, उससे कम है, तो सेवन एट फाइव जीरो को उनके प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में दे देंगे।
उसके बाद इनका फिर कैश जीरो हो गया, outside liability zero, partners loan zero, और पार्टनर्स की कैपिटल को पेमेंट करे बाद इतना उसमें बैलेंस आ रहा है। फिर अपने को आखिरी के रियलाइज हुआ सात हजार रुपए का, तो अगेन आपने एक परसेंट उसका रेम्यूनरेशन दे दिए और उसका आपका एक परसेंट होता है सेवेंटी रुपीज उसका, तो सात हजार में से आपने सेवेंटी रेम्यूनरेशन दे, सिक्स नाइन थ्री जीरो बचा। सिक्स नाइन थ्री जीरो में से अगर सौ मेरे को पार्टनर को देना है तो दस मेरे को रेम्यूनरेशन दे रहा है, it means that six nine three zero एक सौ दस है तो दस कितना, दैट्स कम, वो फिर एक सौ दस वो टोटल ये रेम्यूनरेशन रेम्यूनरेशन मिला के आपका सात सौ आता है। तो आपने सात सौ रेम्यूनरेशन दे दी, बचा आपको छह हजार सात तीन सौ, उनको आपने पार्टनर एबीसी जो थर्ड कैटेगरी में जो देना उनको उनके उतना है ही नहीं अपने पास, तो जो भी है अपने पास छह तीन हजार छह हजार तीन सौ उनको उनके प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में आपने यहाँ पे बांट दिए, जो बैलेंस यहाँ पे बचा this is actual loss, actual loss है। अगर और कुछ रियलाइज होता तो अपन थर्ड कैटेगरी वालों को देते। सो मैक्सिमम लॉस मेथड में हर रियलाइजेशन के बाद आप ऑब्वियसली पहले आउटसाइडर को देते, पार्टनर्स का लोन देते, उसके बाद हर पेमेंट हर रियलाइजेशन के बाद देखते कि ये अल्टीमेट एक्चुअल लॉस कितना है, मतलब I mean to sorry maximum loss कितना है, आप बोलते हैं कि आखिरी रियलाइजेशन अज्यूम करते, तो उसको माइनस करके मैक्सिमम लॉस कैलकुलेट करते हो, लॉस को आप बांटते हो और रिमेनिंग अमाउंट जो बचता है डिस्ट्रीब्यूट करते हो, ये प्रोसेस कंटिन्यू करते जाते जब तक कि आखिरी एसेट रियलाइज नहीं होती। अब अगर अपन यहाँ पे क्या करते बेटा, अपन इस मेथड में इस मेथड में अपन ये करते कि यहाँ पर अपन किस ऑर्डर ऑफ पेमेंट, ऑब्वियसली पहले तो आउटसाइडर को देंगे, पार्टनर्स को लोन देंगे, लेकिन किस ऑर्डर में फिर पार्टनर्स को लोन देंगे उसको अपन फिर देखते हैं कि उन्हें किस ऑर्डर ऑफ पेमेंट अपन एक टेबल बनाते हैं कि उनके प्रॉफिट शेयरिंग उनका रेशियो कितना कितना कंट्रीब्यूट करता, जितना ज्यादा करे उसका एक्सेस कैपिटल निकालते, फिर एक्सेस का अल्टीमेट एक्सेस निकालते और ऑर्डर ऑफ पेमेंट अपन डिसाइड करते, उस ऑर्डर ऑफ पेमेंट वो पेमेंट करते हैं। तो this is about the higher relative capital method. अब तो हमने हायर रिलेटिव कैपिटल मेथड, इसके बाद जो हमारा डिस्कशन वो डिस्कशन जो कोई पार्टनरशिप फर्म कभी क्या कोई कंपनी में कन्वर्ट होती है, हाँ कंपनी में कन्वर्ट होती है, और कभी अगर कोई पार्टनरशिप फर्म आ, क्या आ, सेल कर देती है अपने बिजनेस को प्राइवेट लिमिटेड को केस कर देती है, लेकिन इसकी अकाउंटिंग बिल्कुल सिंपल है। वैसे तो बेसिक तो पहले वही होंगे आपके रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट में आप एसेट लाइबिलिटी ट्रांसफर करते हो, पार्टनर्स के कैपिटल कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर कर देते हो, ठीक है। Just give me one minute, ये कहीं ना कहीं शायद लिखा होगा मैंने, ये देखो यहाँ पे बेसिक चीज तो वही है आप लोग भी, बेसिक तो अकाउंटिंग वही है कि आपने बिल्डिंग की जो एसेट्स थी उसको रियलाइजेशन में ट्रांसफर करे, लाइबिलिटी को रियलाइजेशन में ट्रांसफर करे, कैपिटल पार्टनर्स कैपिटल में करे और रिजर्व को आपने पार्टनर्स कैपिटल में ट्रांसफर कर दिए। लेकिन यहाँ पे डिफरेंस क्या है नॉर्मल डिसोल्यूशन और डिसोल्यूशन में डिफरेंस है, ये अमलगमेशन की तरह, अमलगमेशन चैप्टर में आपने पढ़े वेंडर कंपनी कैसे डिसॉल्व होती है, बस उसी की तरह यहाँ पे। अब यहाँ पर क्या होता है कि इन लोगों का एक एक एसेट्स और लाइबिलिटी पे ऑफ नहीं कर सकते, हो सकता है कोई एसेट पे ऑफ एसेट रियलाइज और कोई लाइबिलिटी पे ऑफ करोगे, हो सकता है एक हाथ दो कोई, लेकिन यहाँ पे एसेट और लाइबिलिटी कोई न्यू कंपनी फॉर्म हो रही है, वो कंपनी पार्टनरशिप फर्म की एसेट लाइबिलिटी को टेक ओवर करती है। तो यहाँ पे पीसीडी होता है जैसे अमलगमेशन में पढ़े तो पीसीडी होगा purchasing company account debit to realisation, उसने जो भी दिया हमको कैश देगा, इक्विटी शेयर देगा, प्रेफरेंस शेयर देगा, तो cash account debit, equity share account debit, preference share capital account debit to purchasing company, ये देना तो उसने अपने को दे दिया, और फिर जो भी अपने पास आता है तो वो अपन पार्टनर्स को दे दे, तो partners capital account debit to cash का जो भी बैलेंस होगा उसको देंगे, इक्विटी शेयर जो प्रेफरेंस शेयर जो है वो अपन किसको दे देंगे, पार्टनर्स को दे देंगे।
इस पे क्वेश्चन इंस्टीट्यूट ने आरटीपी में दे रखा है आपको, that is question number 2। ये भी क्लास का ही रेगुलर बैच का क्वेश्चन, इसको हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। अब आपसे क्या कह रहा है यहाँ पे, <clears throat> okay, so X Y Z, X Y and Z are partner sharing profit and losses in the ratio of three to two to one. तो तीन पार्टनर उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो कितना है, three to two to one. After allowing interest on capital at 9% per annum, their balance sheet as at 31st March 2023 are as follow. तो उनका यहाँ पे उनकी बैलेंस शीट दी हुई पार्टनरशिप फर्म की, capital X Y Z reserve fund creditor, asset side plant and machinery, fixture, stocks and debtors. Okay, अब यहाँ पे कहते हैं but allowing interest on capital उनको 9% दे रहे। अब आगे they applied for conversion of the firm into a private limited company name X Y Z private limited. तो उसको कन्वर्ट कर रहे पार्टनरशिप फर्म को किसमें, XYZ Private Limited, and the certificate was received on 1st of April 23, decided to maintain same profit sharing ratio and to preserve the priority in regard to repayment of capital as far as possible. For that purpose, they decided to insert a clause of issue of preference share in memorandum of association in addition to issue of equity share of rupees 10. वो कहते हैं कि in addition to equity share, अब देखो पार्टनरशिप फर्म यहाँ पे जब कन्वर्ट हो रही है किसमें कन्वर्ट हो रही है, कंपनी में। तो सिंपल सी चीज है, आप वही यही प्रोसेस सारी फॉलोइंग, एसेट लायबिलिटी ट्रांसफर करेंगे, रियलाइजेशन में कैपिटल में ट्रांसफर करेंगे, कैपिटल रिजर्व रिजर्व फंड के बैलेंस को। लेकिन आपका एक एक एसेट एक एक लायबिलिटी पे ऑफ नहीं हो रही यहाँ पे। यहाँ पे आप पीसी ड्यू करोगे एंड डिस्चार्ज, पीसी ड्यू करोगे और वो उससे आएगा आपको receipt of PC and discharge of PC, ये एंट्री अपने को पास करना रहेगा। ये तीन एंट्री इसमें आएंगी, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पे लेकिन उससे बड़ा इंटरेस्टिंग बात, क्योंकि अपने को दे क्या रहे, दे क्या रहे, उससे बोला वो इक्विटी शेयर्स दे रहे, लेकिन वो कहते हैं कि वो same profit sharing ratio new firm में भी मेंटेन करेंगे, न्यू कंपनी में भी जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो उनका पार्टनरशिप फर्म में था वही प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो वो न्यू कंपनी में मेंटेन करना चाहते हैं पार्टनर्स का। लेकिन वहां पे वो कहता है कि इसीलिए उन लोगों ने एक प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो सेम करी, लेकिन उनके राइट्स वॉयलेट ने, तो उसके लिए उन्होंने एक और इंसर्ट क्लॉज, एक क्लॉज इंसर्ट करे मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में, और उसमें यह भी करे कि प्रेफरेंस शेयर्स भी दे सकते हैं। वो क्या कहना चाह रहा है मैं आपको बताऊंगा अभी कैलकुलेशन करते हो, ठीक है। अब आगे कहता है On 1st of April 23, the value of goodwill is to be determined on the basis of 2 years purchase of the average profit from the business of the last 5 years. तो सिंपल है, लास्ट 5 इयर्स का एवरेज प्रॉफिट लेना, मल्टीप्लाई बाय 2 इयर्स परचेज, तो मल्टीप्लाई बाय क्या कर देना अपने को 2 कर देना रहेगा। Now the particulars of profit are is under. अब यहाँ पे आपका प्रॉफिट पिछले 5 साल का दिया है आपको, प्रॉफिट 20,000, फिर एक साल कोई लॉस है, ठीक है, then again profit profit profit, ठीक है। तो पिछले चार पांच साल का प्रॉफिट और लॉस अपने को दिया है। अब गुडविल जब कैलकुलेट करते हैं, एक चीज ख्याल रखना, ये दिया क्यों, क्योंकि एवरेज प्रॉफिट पिछले 5 साल का निकालना है। लेकिन जब आप गुडविल कैलकुलेट करते हैं, इस चीज को अपने दिमाग में रखना, द एवरेज प्रॉफिट, जो आप प्रॉफिट पिछले 5 साल का ले रहे हो, that should be a normal profit, कुछ भी एबनॉर्मल आइटम उसमें हो, उसको हम एक्सक्लूड करते। So the loss for the year ended 31st March 2020 was uh, was on account of loss by strike to the extent of rupees 10,000, and there was an abnormal loss also to the extent of rupees 10,000 for the year ended 31st March 2020. मतलब दोनों ही लॉस यहाँ पे 31 मार्च 2020 को वो कहता है।
यहाँ पे जो लॉस हुआ उस साल आपने पीएनएल अकाउंट में दो आइटम डेबिट करते, एक आपका लॉस ड्यू टू स्ट्राइक हुआ था तो वो दस हजार रुपए, और कोई दूसरा एबनॉर्मल लॉस था दस हजार रुपए का, दस और दस दोनों दस दस है, ठीक है, दस और दस कितना हो गया बीस हजार रुपए। तो बीस हजार रुपए आपने इस साल पीएनएल अकाउंट में कहते हैं कि डेबिट करते, दैट इज एबनॉर्मल आइटम। अब पीएनएल अकाउंट में आपने डेबिट करे तो प्रॉफिट कम हुआ होगा कि बढ़ा होगा? कम हुआ होगा, तो प्रॉफिट को क्या करना पड़ेगा, बढ़ाना पड़ेगा क्योंकि एबनॉर्मल आइटम है। तो आपने देखिए यहाँ पे जब इसे सॉल्व किए होंगे तो अपने को पहले गुडविल कैलकुलेट करें, ठीक है, गुडविल कैलकुलेट कर रहे हैं, वर्किंग नोट बनाए इसकी, यस, गुडविल कैलकुलेट करें तो पिछले पांच साल का प्रॉफिट एक साल लॉस है, लेकिन आपका जो दूसरा साल है उसमें पीएनएल अकाउंट में दस दस करके बीस हजार रुपए आपने डेबिट कर दिया जो कि एबनॉर्मल आइटम है, तो उससे प्रॉफिट बढ़ा होगा कि कम होगा? कम होगा, तो अपने को क्या बढ़ाना पड़ेगा, प्रॉफिट कम हो या ये लॉस बढ़ो, लॉस बढ़ा वो एक मतलब दोनों की वही चीज है, इसको मैं सिंप्लीफाई करके बोल रहा हूँ कि प्रॉफिट कम हुआ, ठीक है, तो प्रॉफिट कम हुआ तो आपको नहीं उसको बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है, या आप बोलेंगे लॉस ज्यादा हुआ तो लॉस को कम करना पड़ेगा, डेबिट करने से लॉस आपको और बढ़ा होगा, लॉस को कम करना पड़ेगा, ठीक है, तो नेगेटिव तो उसको लॉस को कम करें, पॉजिटिव लिखना पड़ेगा। टू मेक इट सिंपल मैं ऐसा कहता हूँ कि आपने पीएल में डेबिट करे तो आपने आपका प्रॉफिट क्या होगा कम, तो उसको बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर अब आपका आ गया बीस दस थर्टी सिक्स फिफ्टी फोर सिक्सटी, ये आपका टोटल प्रॉफिट आ गया। एवरेज प्रॉफिट निकालना, डिवाइड बाय फाइव करें, डिवाइड बाय फाइव करें दैट्स कम thirty six, thirty six thousand multiply by two, तो ये आ गया आपका गुडविल। अब गुडविल आ गया आपका सेवेंटी टू थाउजेंड। अब वो पीसी, अब आपने अब ये पढ़ लिया chapter amalgamation, you know it. It was agreed that the rest of the asset are valued on the basis of the balance sheet as thirty first March twenty three except plant and machinery which is valued at rupees two lakh four. तो बोले बाकी सारी एसेट उसी वैल्यू पे लो एक्सेप्ट प्लांट एंड मशीनरी को दो लाख चार पे लो। तो प्लांट एंड मशीनरी दो लाख चार पे लिए, दो लाख चार हजार पे लिए, थी कितने की वो, बुक वैल्यू कितनी थी उसकी दो सोलह, तो दो लाख सोलह हजार की बुक वैल्यू अपन ने कितने मिली दो लाख चार में बोल रहे पीसी लेते हो। फर्नीचर चालीस हजार, फर्नीचर चालीस हजार, स्टॉक एक लाख, स्टॉक एक लाख, और उसके बाद कहते हैं सन्ड्री डेटर्स कितने के साठ हजार रुपए की सन्ड्री डेटर्स। अब ये टोटल आपने एसेट की करे, उसमें से लाइबिलिटी माइनस करोगे, लाइबिलिटी आपकी एक है, क्रेडिटर्स ninety six thousand, ninety six thousand minus करें तो परचेज कंसीडरेशन आपका कितना आ गया आपका थ्री लाख एटी थाउजेंड। तो परचेज कंसीडरेशन का अमाउंट कितना है थ्री लाख एटी थाउजेंड, ठीक है। अब ध्यान से आप मेरी बात समझना था। अब यहां से three lakh eighty thousand is the amount of PC, तो पीसी का अमाउंट कितना हो गया आपका तीन लाख अस्सी हजार रुपए। अब क्या हुआ यहाँ पे कि इंटरेस्टिंग बात यह कि यहाँ पे अब आप लोगों को ये पीसी के अमाउंट, इसने क्वेश्चन में बोला क्या यहाँ पे आपसे, उसने आपसे बोला क्वेश्चन भी कि आपको बनाना है चार चीजें। कौन सी चार चीजें अपने को बनाना है, वो कहता है पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, नहीं सॉरी, पहला बैलेंस शीट, कंपनी की बैलेंस शीट बनाना है, पार्टनर्स के capital account, statement showing the final settlement between the partners taking Y's as Y's capital as base. तो वो क्या है एक एक करके बात करते हैं। तो बैलेंस शीट तो मैं बात करता हूँ कंपनी बनाएगा, लेकिन अपने को पार्टनरशिप फर्म की बुक में रियलाइजेशन अकाउंट नहीं बोला बेटे।
रियलाइजेशन अकाउंट उसने बोला नहीं है, ठीक है। मैं पहला पॉइंट और सी पॉइंट के ए और सी पे मैं आता हूं, लेकिन रियलाइजेशन अकाउंट तो प्रॉफिट और लॉस तो निकालना पड़ेगा ना रियलाइजेशन का। तो उन्होंने कैसे करे, इंस्टीट्यूट ने निकाली क्या उसको, ठीक है, उन्होंने डायरेक्ट लिखे क्या, ठीक है, लेकिन वो निकल जाएगा। अब कैसे निकलेगा मैं आपको बताता हूं। देखो यहां पर पीसी का अमाउंट आपका कितना आया, सिंपल सी चीज है, यहाँ पे आपने सारी चीज बुक वैल्यू पे ली बेटा, ये आपने दो लाख सोलह हजार की चीज को दो लाख चार हजार रुपए में लिए, तो दो लाख सोलह माइनस दो लाख चार, तो यहाँ पे आपको बारह हजार रुपए का लॉस हुआ, और एक गुडविल की वैल्यू आपने सेवेंटी टू थाउजेंड बढ़ाई, तो आपका नेट लॉस अगर मैं बोलूं तो seventy two thousand minus fifty, seventy two thousand minus twelve thousand, तो रियलाइजेशन का ये आपका एक्चुअल में लॉस आपका कितने का हुआ बेटा, सिक्सटी थाउजेंड का, सिक्सटी थाउजेंड का लॉस है। अब इंस्टीट्यूट ने जब कैपिटल अकाउंट बनाई ना, तो उसने रियलाइजेशन उन्होंने क्या करे, सिंपल ना क्या करे, अलग अलग बांटे। ये जो रियलाइजेशन का profit on sale of business goodwill का ये सेवेंटी टू है, तो ये रियलाइजेशन का ये सेवेंटी टू थाउजेंड को उन्होंने बांट दी, और जो लॉस हुआ ना आपकी प्लांट एंड मशीनरी को कोई और वैल्यू पे नहीं, वो लॉस, ये लॉस को यहाँ पे लिख दी उन्होंने, ये था बारह हजार रुपए। आप ऐसे भी कर सकते हो, मैं उसको वर्किंग नोट भी बता, लॉस ऑन रियलाइजेशन कितना, आप खुद सोचो ना, हर चीज बुक वैल्यू पे बस गुडविल की एक वैल्यू सेवेंटी टू की आई और उसका लॉस हुआ बारह का, तो नेट हुआ सिक्सटी, उन्होंने इसको प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में बांट दी। अब देखेंगे आप कैपिटल अकाउंट यहाँ पे जो आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है, कैपिटल अकाउंट कितना है यहाँ पे one lakh sixty thousand forty thousand, so one lakh sixty thousand और फोर्टी थाउजेंड। उसके reserve fund profit sharing ratio में रिजर्व फंड बांटे sixty thousand forty thousand and twenty thousand, sixty thousand forty thousand twenty thousand, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पे आपने इनके जो रियलाइजेशन का प्रॉफिट है इसको बांट दिया आपने, ठीक है। अब यहाँ पे जो बैलेंस बच रहा था, आप बोले सर ये बैलेंस इनको दे दो इतने की, अब यहाँ पे ये मत बोलना आपने कि यहाँ पे सर इन लोगों को अपन दे देते कैश, नहीं, ये न्यू फर्म के इनको, ये कन्वर्ट हो रही है पार्टनरशिप फर्म किसमें कन्वर्ट हो रही है, कंपनी में, तो कंपनी के इनको शेयर्स मिलेंगे। अब उसने क्वेश्चन में कहा कि इक्विटी भी देना, प्रेफरेंस भी देना, लेकिन profit sharing ratio should be same. अब देखो उसने कैलकुलेशन इसका कैसा किया, यहाँ पे वही आपको पॉइंट नंबर सी में उसने पूछा है, तो पॉइंट नंबर सी से वही बात यहां पर वो लिखा है उसने। अब देखो उन लोगों उसने क्या किया, उसने बोला कि वाई के कैपिटल को बेस मानो, तो वाई का कैपिटल का बैलेंस यहां पर आ रहा है आपका एक लाख बीस हजार रुपए बैलेंस आ रहा है, तो उसका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो इनका कितना था क्वेश्चन में दिया three two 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 one, so three two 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 one है, तो उसका दो के शेयर के लिए एक लाख बीस दे रहा है, सो एक लाख बीस हजार अगर दो, एक लाख बीस हजार अगर दो है तो एक एक्स का थ्री शेयर, तो तीन के लिए कितना ये हो गया एक अस्सी, इसका तो एक लाख बीस ही, और यहां पर ये आ गया अगर एक लाख बीस हजार अगर दो के लिए तो एक का कितना, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो three two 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 one है, तो बेस मान के उसने बांट दिया उन लोगों को उसको, मगर उनको देना कितना, यहाँ पे इसका बैलेंस एक नब्बे आ रहा है, इसका एक बीस आ रहा है और इसका सत्तर आ रहा है, तो यहाँ पे आपने एक अस्सी, एक बीस और साठ इसको उनके प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में बांट दिया और वाई के कैपिटल को बेस माने। अब बचा जो है इसको देना कितना था अपने को एक नब्बे देना था, टोटल एक नब्बे देना था बेटा, एक नब्बे देना था, एक अस्सी के शेयर दी तो दस हजार रुपए के प्रेफरेंस शेयर दे देंगे, ऐसे प्रेफरेंस शेयर उसने निकाला। यहां पर एक किसको देना था अपने का बैलेंस एक बीस, उसको एक बीस ही दिया अपन ने वहां पे इक्विटी, तो इसको कुछ भी नहीं, इसको अपने को देना था, इसका बैलेंस यहां पर आ रहा है कितना आएगा सेवेंटी टू माइनस टू, सत्तर हजार रुपए इसका टोटल आ रहा है, सेवेंटी थाउजेंड। इसको आपने सिक्सटी के इक्विटी दी तो टेन थाउजेंड के प्रेफरेंस दी, इस तरीके से हुआ। अब इनको जो आपने इक्विटी शेयर्स दे दी परचेजिंग कंपनी के और ये प्रेफरेंस शेयर्स दे दी परचेजिंग कंपनी को, अपन ने जो अमलगमेशन चैप्टर पढ़ रहे थे वहां पे वेंडर कंपनी को वो शेयर होल्डर्स को देता था, यहाँ पे पार्टनर्स को दे रहा, बस इतना फर्क है, सिंपल है, ठीक है। अब उसने कहा कि न्यू जो दोनों के बी और सी पॉइंट जो यहाँ पे पूछा है वो अपन यहाँ पे कर लिए। अब जो आपको यहाँ पे पॉइंट नंबर ए में कह रहा है, पॉइंट नंबर ए में क्या कह रहा है कि परचेजिंग कंपनी की बैलेंस शीट बनाना, परचेजिंग कंपनी की क्या बनाना है आपको, बैलेंस शीट बनाना, ठीक है। अब परचेजिंग कंपनी की बैलेंस शीट आपको बनाना है, तो सिंपल सी उसने जो जो चीजें लिया है, अब यहाँ पे एसेट्स उसने लिया है ना, यहाँ पे यहाँ से सीधा फिगर यहाँ से उठाओ, अपने वर्किंग नोट बनाना है, यहाँ यहाँ से लो, तो गुडविल आपकी सेवेंटी टू थाउजेंड चले जाएंगी उसमें, प्लांट एंड मशीनरी पीपीई में, फिक्सचर पीपी में, दोनों पीपीई में, स्टॉक और डेटर्स आपकी करंट एसेट में चली जाएंगी, लायबिलिटी आपकी वहां पे करंट लायबिलिटी में चली जाएंगी। अभी थ्री लाख एट्टी थाउजेंड के आपने किसी के कुछ इक्विटी शेयर्स दिए और कुछ प्रेफरेंस शेयर दिए, तो जो इक्विटी शेयर दिए इक्विटी शेयर कैपिटल, जो प्रेफरेंस शेयर दिए प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, सिंपल। तो यहाँ पे उसी तरीके से यहाँ पे उसने ये बांट दिया, यहाँ पे वो कि शेयर कैपिटल इंटेंजिबल गुडविल 72 के लिए शेयर कैपिटल कह रहा सॉरी पीपी, फिर आपका इंटेंजिबल, फिर इन्वेंट्रीज, ट्रेड रिसीवेबल और आपके क्रेडिट है नाइनटी सिक्स, और ये थ्री लाख एट्टी के शेयर दिया, कुछ इक्विटी कुछ प्रेफरेंस है, कुछ इक्विटी के है आपके तीन लाख साठ के इक्विटी और बीस हजार रुपए के प्रेफरेंस तीन लाख अस्सी, उस तरीके से दिया, ठीक है। ओके, तो सिंपल क्वेश्चन है रेगुलर बैच का ही। अब अपन ने डिस्कस कर ली, सारी चीजें डिस्कस हो गई, पीस मील डिस्ट्रीब्यूशन दोनों मेथड बताते हैं, पार्टनरशिप हम डिसॉल्व करते हैं, उसके जनरल वाले क्वेश्चन दिए, कार्नर वर्सेस मूरे रूल देख ली, अब कन्वर्जन इनटू कंपनी भी देख ली। अब ऐसा भी हो सकता है कभी कि दो पार्टनरशिप फर्म मिलके, दो पार्टनरशिप फर्म मिलके एक न्यू पार्टनरशिप फर्म बना, इसको फर्क, इसके फर्क को आपने समझना, दो पार्टनरशिप फर्म मिलके एक न्यू पार्टनरशिप फर्म बना रही, दो पार्टनरशिप फर्म मिलके एक न्यू पार्टनरशिप फर्म बना रही, इसके फर्क को आपने समझ, ठीक है, इसको आपने समझ, ठीक है। दो पार्टनरशिप फर्म मिलके इसको अपने को, दो पार्टनरशिप फर्म उसको मिलके क्या करना है, एक न्यू पार्टनरशिप फर्म है, कंपनी में कन्वर्ट नहीं हो रही, तो यहाँ पे क्या फर्क रहेगा, इस पे भी एक मैं आपको एक क्वेश्चन डिस्कस कर लेता हूँ क्लास का, इंस्टीट्यूट कई बार पूछती, आरटीपी में नहीं दिया लेकिन इस पे क्वेश्चन अपन मैं रेगुलर बैच के क्वेश्चन लेके आपको समझा देता हूँ। तो दो पार्टनरशिप फर्म मिलकर उसमें भी दो सिचुएशन होती है, कभी कभी ऐसा देखो यहाँ पे पार्टनरशिप फर्म एक है ए और बी, और यहाँ पे उसमें दो पार्टनर है ए और बी, यहाँ पे सी और डी, दो अलग अलग पार्टनरशिप, न्यू पार्टनरशिप फर्म बना, चारों के चारों न्यू पार्टनरशिप फर्म आएगा ए बी सी और डी। ऐसा भी हो सकता है कि दो पार्टनरशिप फर्म थी ए बी और इसमें पार्टनर था ए, इसमें ए और बी यहाँ पार्टनर था और यहाँ बी और सी, मतलब बी कॉमन पार्टनर है दोनों पार्टनरशिप फर्म में। तो ऐसा भी कभी हो सकता है कि कोई कॉमन पार्टनर था दो पार्टनरशिप फर्म में और न्यू फर्म बनी तो यहाँ पे ए बी सी आया, ऐसा भी हो सकता है। अब यहाँ पे फर्क, अब इस पे क्वेश्चन डिस्कस करता हूँ और उसके बाद उसके साथ साथ मैं आपको समझाता हूँ, लेकिन फर्क इतना होगा यहाँ पे, यहाँ पे इनको शेयर्स नहीं मिलेंगे क्योंकि दो पार्टनरशिप फर्म मिलके न्यू कंपनी नहीं बन रही, दो पार्टनरशिप फर्म मिलके न्यू पार्टनरशिप फर्म मिल रही, तो पार्टनरशिप फर्म जो बन रही वो को शेयर्स नहीं दे सकते ना, शेयर्स इशू करेंगे क्या? अभी आपने कन्वर्जन इनटू कंपनी देखे थे तो कंपनी फिर आपको शेयर्स देंगी ना पार्टनर्स को, यहाँ पे शेयर्स नहीं देगी, या इनके कैपिटल का बैलेंस न्यू पार्टनरशिप फर्म के कैपिटल बैलेंस में कन्वर्ट हो जाएगा। उसके बारे में अपन एक क्वेश्चन करते हैं, वहां से डिस्कस करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन ले लेते हैं अपन 21, ओके। सो यहाँ पे ठीक है, अब ध्यान से बात मेरी बात सुनो। वो आपसे कहते हैं कि A and B are partners, A and B are partners of A B and company sharing profit and losses in the ratio of two is to one, and C and D are partners of C D and company sharing profit and losses in the ratio of three is to two. तो दो पार्टनरशिप फर्म थी, एक में ए और बी थे, इनका profit sharing ratio two is to one में था, और एक पार्टनरशिप फर्म थी उसका उसमें सी और डी पार्टनर थे, उनका profit sharing ratio three is to two था। On 1st April 2011, they decided to amalgamate and form a new firm, Messrs. AD and Company, wherein all the partners of the both the firm would be partners sharing profit and loss in the ratio two is to one is to three is to two. Okay. अब दोनों पार्टनरशिप फर्म के यहाँ पे उसने अपने को बैलेंस शीट दी हुई पुरानी पार्टनर के capital A B C D, reserve credit due to A B and company, asset side building machinery furniture stock debtors due from C D and company, cash at bank, cash in hand. अब वो आगे कहते हैं कि the amalgamation firm took over the business on the following terms. क्या कह रहा है यहाँ पे? Building was taken over at rupees one lakh and rupees one lakh twenty five thousand of A B and company and C D and company respectively. ठीक है। अब point number B, goodwill of A B and company was worth rupees seventy five thousand and that of C D and company was worth rupees fifty thousand. Goodwill account was not to be open in the books of the new firm, the adjustment being recorded through capital account of the partners. Provision for doubtful debt has to be carried forward at rupees 5,000 in respect of debtors of AB and company and rupees 8,000 in respect of CD and company. अब ये क्या चीजें मैं एक एक करके आपसे डिस्कस करता हूं यहाँ पे। वो पहले आपसे कंप्यूटर एडजस्टमेंट, आप पहले ना ये सारे क्या पूछा उसको अपन साइड में रखते हैं। एक है ना रेगुलर बैच में एक टेबल मैं बनाता हूँ, टेबल बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। देखो यहाँ पे मैंने बना रखा, अब इसको बड़े अच्छे से समझना बेटा इस टेबल। ये टेबल आपने समझ ली तो क्वेश्चन में कुछ दम नहीं है। वो आपसे क्वेश्चन में क्या है, सबसे पहले देखो यहाँ पे कि अपने को उनको देना कितना था। ये पार्टनर ए बी एक फर्म में और एक पार्टनर में सी और डी है, पार्ट, एक पार्टनरशिप फर्म। तो ए को अपने को यहाँ पे एक एक करके यहाँ पे एक लाख पचास और एक लाख देना था अपने को, तो आपने देखा है एक लाख पचास ए को और बी को एक लाख देना। ये टेबल को समझ लो, क्वेश्चन की फिक्र मत करो, आसानी से समझ में आ जाएगा। फिर आपसे यहाँ पे जो अपने को देना था एक लाख बीस हजार और ये अस्सी हजार, तो एक लाख बीस हजार और ये अस्सी हजार, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पे, यहाँ पे उसके रिजर्व है, तो ये रिजर्व ए और बी को जाएंगे, उनका profit sharing ratio two is to one था ओल्ड फॉर्म में, तो टू इज टू वन में, टू इज टू वन में सिक्सटी सिक्स थाउजेंड के रिजर्व एंड फंड को उन्होंने बांट दिए। उसके बाद यहाँ पे, यहाँ पे रिजर्व आपका यहाँ पे फिफ्टी फोर है, ये सी और डी को जाएंगे थ्री इज टू टू उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो, तो थ्री इज टू टू में उसको बांट दी। अब रियलाइजेशन का जो प्रॉफिट है बेटा, रियलाइजेशन का प्रॉफिट भी तो पार्टनर्स को जाएगा, सही बात है सर, आपने कैपिटल का बैलेंस दे, इमेजिन करो कैपिटल अकाउंट उनका क्रेडिट साइड, ठीक है, तो ओपनिंग बैलेंस लेके रिजर्व दे दिए उनको, अब प्रॉफिट ऑन रियलाइजेशन, अब उसने यहाँ पे कहा कि प्रॉफिट ऑन रियलाइजेशन की बात करें तो बिल्डिंग के बारे में बात करें तो गुडविल के बारे में चर्चा में दो मिनट बात करता हूं। तो यहाँ पे एक लाख रुपए में वो बिल्डिंग लेना चाह रहा है ए बी की और one lakh twenty five thousand में सी डी की लेना है। तो बिल्डिंग यहाँ पे है कितनी, सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव की चीज को एक लाख में, गुडविल को साइड में रख दो, थोड़ी देर बाद बात करेंगे गुडविल पे, जो कि पॉइंट नंबर बी है। तो सेवेंटी फाइव थाउजेंड वो लेना कितने में चाह रहा है, एक लाख में, पच्चीस हजार रुपए का यहाँ पे प्रॉफिट हुआ और यहाँ पे पांच हजार रुपए का प्रोविजन वो बोल रहा है, तो पच्चीस हजार रुपए का प्रॉफिट हुआ उस पर और प्रोविजन क्रिएट करूंगा उसका क्रेडिट बैलेंस, तो नेट आपका बीस हजार रुपए आएगा। देखो पच्चीस माइनस बी पांच तो आ गया बीस, बीस हजार का रियलाइजेशन का प्रॉफिट है, उनको बांट दिया उसने प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में। यहाँ पे नब्बे हजार की चीज एक पच्चीस में जा रहा था, थर्टी फाइव थाउजेंड का डिफरेंस आ रहा है और बोलता है कि प्रोविजन क्रिएट करना आठ का, thirty five minus eight that's come twenty seven, yes twenty seven, yes thirty five minus eight twenty seven को इस सीओडी को उनके प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में बांट दिया, ठीक है। अब यहाँ पे क्या चीज प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में बांट दिया। अब यहाँ पे क्या हुआ के पार्टनर्स का कैपिटल है, ये उनका, ये पार्टनर्स का कैपिटल है, ये पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट है, ये उनके रिजर्व को बांटा है यहाँ पे और ये उनका रियलाइजेशन प्रॉफिट, ठीक है। अब उनकी यहाँ पे ये होगी टोटल, ये हो गई यहाँ उनकी टोटल कैपिटल का बैलेंस। याद रखना ये जो बैलेंस आ रहा है यहाँ पे, अभी तक मैंने गुडविल का एडजस्टमेंट नहीं करा। अब गुडविल का एडजस्टमेंट क्यों नहीं करा, देखो आपके स्क्रीन पे यहाँ पे दिख रहा है ओल्ड फर्म। ओल्ड फर्म का मतलब क्या होता है कि पुरानी फर्म में उनने ये एडजस्ट करे, कैपिटल अकाउंट क्वेश्चन पता नहीं पूछा है कि नहीं पूछा है, वो अपन बाद में देखते हैं, लेकिन पुरानी फर्म में करे। आप बोलेंगे सर क्वेश्चन में तो गुडविल का भी एडजस्टमेंट दिया, आप गुडविल का एडजस्टमेंट क्यों नहीं कर रहे हो, गुडविल का भी तो एडजस्टमेंट क्वेश्चन में दिया है, उसका एडजस्टमेंट क्यों नहीं कर रहे, इसको समझना है पॉइंट। क्वेश्चन में आपसे कहता है goodwill of AB and company, जो एक पार्टनरशिप फर्म थी पुरानी, वाज वर्थ रुपीज सेवेंटी फाइव थाउजेंड, ठीक है, and that of CD and company was rupees fifty thousand. तो दो पार्टनरशिप फर्म थी, एक की गुडविल थी पचहत्तर और एक की थी पचास। वो कहते हैं कि goodwill account was not to be open in the books of the new firm, new firm की बुक्स में गुडविल अकाउंट को ओपन नहीं करना है। और वो कहते हैं कि the adjustment being recorded through the capital account of the partner. वो बोलता है कि न्यू फर्म में गुडविल अकाउंट ओपन नहीं करना है आपको और एडजस्टमेंट करना है आपको, किसके थ्रू एडजस्टमेंट करना है आपको, कैपिटल अकाउंट के। सो you know that कि जब गुडविल का एडजस्टमेंट करते gaining partners capital account debit sacrificing ये करते। सो you can say आप यहाँ पे, यहाँ पर आपने देखे, ये देखो गुडविल का एडजस्टमेंट करे तो आपने ओल्ड पार्टनर को ओल्ड रेशियो में देते और न्यू पार्टनर को न्यू रेशियो में आप, तो आप क्रेडिट ओल्ड पार्टनर और debit new, credit old partner old ratio, debit new partner new ratio. तो इसमें आप करते तो ये ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाता है गेनिंग पार्टनर्स और gaining partners capital account debit to sacrificing partners. तो ये बराबर वो इफेक्ट आता है रेगुलर बैच में, ऐसे ही मैंने आपको बताया। अब देखो यहाँ पे उनका फॉर्म का ये आप, अच्छा ये क्यों न्यू फॉर्म में एडजस्टमेंट और न्यू फॉर्म में इसलिए एडजस्टमेंट हो रहा है कि सारे के सारे पार्टनर एक जगह, जब आप बोल रहे हो gaining partners to sacrificing partner, तो सारे पार्टनर आ कहां रहे न्यू फॉर्म में, इसीलिए गुडविल का एडजस्टमेंट न्यू फॉर्म में हो रहा है, ओल्ड फॉर्म में बाकी चीजों के न्यू फॉर्म में। अब उन्होंने ओल्ड पार्टनर्स को ओल्ड रेशियो में उनकी गुडविल को बांटे और फिर न्यू पार्टनर्स जो सारे थे उनके न्यू रेशियो में यहाँ पे बांटे। तो यहाँ पे उसका इफेक्ट लिया, आपको क्रेडिट करना है 50 से, डेबिट करना थर्टी वन टू फिफ्टी से, बैलेंस है एट, उसको इसको अपने को क्रेडिट करना पड़ेगा एटीन सेवन फिफ्टी से। तो इसी तरीके से आपने डेबिट क्रेडिट यहाँ पे उसके बैलेंसेस निकाले और जो ये पार्टनर्स है उनके अकाउंट को अपने को डेबिट कर देना पड़ेगा बेटा। ये उनके ये जो बैलेंस आ रहे हैं that is before the adjustment of goodwill, और गुडविल का एडजस्टमेंट अपने को उतना यहाँ पे करना रहेगा। अब उसके बाद का गुडविल के एडजस्टमेंट के बाद के बैलेंसेस आपके आ गए यहाँ पे, ठीक है। ये क्रेडिट बैलेंस आपने क्रेडिट करे, क्रेडिट क्रेडिट प्लस ये बैलेंस है, क्रेडिट है क्रेडिट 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 प्लस ये बैलेंस है, ये क्रेडिट है डेबिट क्रेडिट डेबिट क्रेडिट में से अपने डेबिट ये माइनस कर ये आ गया, क्रेडिट डेबिट ये आपका बैलेंस आ गया, ठीक है। अब ध्यान से आप मेरी बात समझना, यहां पर हुआ adjusted capital taking D's as base. अब इसको समझना, मैंने कहा यहाँ पे मेरे को एडजस्टेड कैपिटल मेरे को डी का बेस लेना, अब डी का यहाँ पे उसने बेस लेने बोला। अब डी का प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो फॉर्म में कितना है, न्यू फॉर्म में two is to one is to three is to two, तो इसका टू है, ठीक है। तो दो और एक तीन, तीन और तीन छह और दो आठ, तो यहाँ पे आपने जो ये था, अब ये आप इसको बेस लिया आपने, ठीक है। तो एक लाख एक हजार एक सौ पचास, ये अगर दो है, ये अगर दो है, ये एक एक करके, ये अगर दो है तो इसका भी टू है, तो दो कितना, इसका वन है, तो अगर एक लाख एक हजार एक सौ पचास दो है तो एक कितना, एक लाख एक हजार एक सौ पचास अगर दो है तो तीन कितना, तो इनका न्यू कैपिटल ये रहेगा। तो after the adjustment of goodwill उनका कैपिटल इतना आ रहा और इतना होना चाहिए था, तो जो भी कम ज्यादा हुआ यहाँ पे उसके एंट्रीज लिखी हुई, जो भी कम ज्यादा इतना है इतना होना चाहिए, तो इसका ज्यादा है तो उसके कैपिटल को कम करना पड़ेगा, and that will adjust to the current account. तो एक एक कैपिटल को डेबिट करे क्योंकि उतने से कम करे, दूसरा इफेक्ट करंट अकाउंट में भी। इसका इतना कैपिटल है इतना होना चाहिए, तो ज्यादा है तो इसको कम करना पड़ेगा, डिक्रीज इन कैपिटल डेबिट, तो 20 कैपिटल अकाउंट डेबिट तो 20 करंट अकाउंट, इतना है इतना होना चाहिए, इतना है इतना होना चाहिए, सेम सेम है, तो यहाँ पे कोई इफेक्ट नहीं है। ये आपने टेबल बना तो खेल खत्म। अब उसने क्वेश्चन में आपने पूछा क्या एक एक करके, तो यहाँ पे compute adjustment necessary for goodwill अपन ने देख ली वहां पे। अब pass general entry books of ADN company, new company है, and assuming that excess deficit capital taking this capital base with reference to share in profit are to be transferred to current account, ठीक है। यहाँ पे आपने एडजस्टमेंट जो भी करे उसका आपने करंट अकाउंट में कर दी, कैपिटल उनको प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में रखना था, डी को उसको उसको बेस रखना था। अब यहाँ पे देखेंगे आप यहाँ पे, ठीक है, ये तो उसने मैंने रेगुलर बैच में आपको रियलाइजेशन का प्रॉफिट जो अभी बताया ओवरऑली वो वैसे ही आपको कैलकुलेट करना है जैसे मैंने यहाँ पे लिखा हूँ। और रेगुलर बैच में मैंने डिटेल में उनको बोला हूँ कि कंपेयर करो कैसा ही करके, इसलिए यहाँ पे बताया हुआ। एनीवेज वो आपको लिखना नहीं है एग्जाम में। अब यहाँ पे न्यू कंपनी की बुक्स में लेना तो आपने उसको इसके पास एसेट आई एक एक करके, तो एसेट लिया उसने, एसेट अकाउंट डेबिट जो वैल्यू पे लिया अग्रीड वैल्यू पे। अब new machinery account debit, furniture account debit, stock account debit, debtors account debit. अब उनकी ये सारी उनकी बैलेंस शीट में एसेट में से लो, जो वैल्यू को चेंज करने बोला उसको मैं चेंज कर दे रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे वो गुडविल का एडजस्टमेंट अलाउ हुआ, एक due from CDN company inter partnership dues उसको कैंसिल भी करेंगे वो लिए, फिर कैश एट बैंक और कैश इन दोनों फॉर्म कर लिए, उनकी लाइबिलिटी लिए, तो लाइबिलिटी के क्रेडिट बैलेंस होता है और क्रेडिट बैलेंस ये आपने लेके fifty two thousand thirty five thousand ये क्रेडिट बैलेंस हुआ।
Due to ABN company, due to ABN company how much it is due to ABN company, 47,000। अब आपने बोली provision for provision for provision for doubt provision for doubtful debts, ठीक है, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेब्ट कितना आपका, उसने वो भी लिया ना, आपने वो एसेट्स तो लिया, जो एग्रीड वैल्यू एसेट जो लिया था वो तो लिया, एक ही एसेट की वैल्यू चेंज कर, लेकिन प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेब्ट भी बोला, तो 5 और 8 था वो भी आपने यहाँ पे ले लिया। अब इसको समझना, ये आपने जो कैपिटल का बैलेंस ली ये ओल्ड फॉर्म है, क्योंकि अभी गुडविल का एडजस्टमेंट नहीं हुआ है, ठीक है, तो ये वाले जो बैलेंस है ना, ये वाला बैलेंस लिखा उसने वहां पे, ठीक है, तो यहाँ पे ये पार्टनर्स के कैपिटल में आपने अपने क्रेडिट कर दिया, ठीक है, न्यू फॉर्म में कैपिटल अकाउंट क्रिएट हो गए, और फिर आपने गुडविल का एडजस्टमेंट भी करेंगे, तो gaining partners capital account debit sacrificing जो टेबल में अपन ने करे, तो यहाँ पर आप देखोगे गेनिंग पार्टनर्स यहाँ पे कहाँ लिखा मैंने, ये, ये इसको डेबिट करना है, इसको क्रेडिट करना है, तो यहाँ पे सी और डी को डेबिट कर रहा है और ए और बी को credit, gaining partners capital account debit sacrificing, और जो आखिरी में उनके कैपिटल को प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो पे लेकर आना है, तो उसने डी के कैपिटल का बेस में जो एक्सेस कैपिटल उसकी एंट्री जो मैंने यहाँ पे लिखा, ये जो द एंट्री लिखा, और ये परचेजिंग जो पार्टनरशिप फर्म है उसने वो एंट्री पास कर लिया, और इंटर पार्टनरशिप फर्म ड्यूज था दो पार्टनरशिप फर्म को, उसको उसने कैंसिल करा, जो अपन अमलगमेशन क्रेडिट टू डेटर्स करते, बस वही एक के लिए लायबिलिटी थी, एक के लिए एसेट थी, तो उसने decrease in capital, decrease in liability debit, decrease in asset credit, इस तरीके से उन्होंने यहाँ पे कैंसिल कर दी। तो इस तरह के question amalgamation of partnership firm के इसमें ये इंपॉर्टेंट है कि टेबल आप ये कैसे बनाते हो, दिस इंपॉर्टेंट, सब रेगुलर बैच की, ठीक है, टेबल कैसे बनाते हो। तो this is all about the dissolution of partnership firm. तो मुझे इंपॉर्टेंट चैप्टर से लगता है इसमें से क्वेश्चन एक मेरे को ऐसा लगता है 20 मार्क्स तक अमलगमेशन या डिसोल्यूशन में से आएगा, कंसोलिडेशन में से आएगा, आ सकता है, लेकिन मुझे इसलिए नहीं लग रहा है कि पिछले अटेम्प्ट में 30 मार्क का अमलगमेशन कंसोलिडेशन आया, तो चांसेस ज्यादा है कि अमलगमेशन कंसोलिडेशन आ चुका है पिछले अटेम्प्ट में, तो चांसेस ज्यादा है कि अमलगमेशन या पार्टनरशिप फर्म में से कोई बड़ा क्वेश्चन इंस्टीट्यूट पूछ ले। तो this is all about the revision of dissolution of partnership. Don't worry, आगे के चैप्टर्स के रिवीजन के लेक्चर्स में जल्दी, अब इसके आगे की जो हमारे आपके बैंकिंग है दैट एनबीएफसी एंड कंसोलिडेशन, तीन बचे हुए, ठीक है, एंड फिर एक हो सकता है एक कंप्लीट सीरीज में अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पे लेके आ जाओ। So this is all about the revision of dissolution of partnership firm. Take care, bye bye all of you.